Hello friends, success point Kota channel में आप सभी का स्वागत है और मैं शोभा मैम। स्टूडेंट्स, हमने इस चैनल में हिंदी साहित्य का इतिहास स्टार्ट कर रखा है, ठीक है। जो मैं पढ़ा रही हूँ, अगर आपको उसका पीडीएफ फॉर्म में चाहिए, नोट्स चाहिए, तो स्टूडेंट्स हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम चैनल हमारा ये लिंक दे रखा है, success point Kota by Shobha ma'am, ठीक है। Success point Kota official channel है जहाँ पर आपको सारे पीडीएफ उपलब्ध रहेंगे। जो भी मैं यहाँ पे कंटेंट विषय वस्तु पढ़ाती हूँ वहाँ पर मैं ज़रूर पीडीएफ अपलोड कर देती हूँ। स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिए और कोशिश करिए कि वीडियो को पूरे से पूरी आप कंप्लीट देखिए, तभी आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। आप उस विषय वस्तु के बारे में समझेंगे। और हिंदी साहित्य का इतिहास पीजीटी, टीजीटी, वो एमपी का पीजीटी, टीजीटी हो, पी वर्ग दो और राजस्थान आरपीएससी का first grade, second grade exam, ठीक है, हिंदी से रिलेटेड, बीपीएससी का हिंदी का, जितने भी हिंदी से रिलेटेड एग्ज़ाम है उनमें हिंदी साहित्य का इतिहास टॉपिक लगता है। और बहुत ही डीप में भी आज अब जो एग्ज़ाम का पैटर्न होता जा रहा है वो परिवर्तित होता जा रहा है, साहित्य से संबंधित डीप में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इसके साथ ही हम यूजीसी नेट और असिस्टेंट प्रोफेसर दोनों की तैयारी को लेकर के हिंदी साहित्य का इतिहास की एक सीरीज स्टार्ट करी है, जिसमें आदिकाल कंप्लीट हो चुका है और भक्ति काल का भक्ति काल भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसकी हमारी एक लास्ट क्लास बची है जो कृष्ण काव्य शाखा है, ठीक है, कृष्ण भक्ति शाखा है, सगुण भक्ति शाखा के अंतर्गत हमने कल इसकी राम का राम शाखा, राम भक्ति शाखा पढ़ ली थी और आज हमारी कृष्ण भक्ति शाखा है। स्टूडेंट, जो आदिकाल भक्ति काल के कथन है वो हम रीति काल के टॉपिक के साथ कवर करेंगे। जो आचार्य या कवियों की जो महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं हम वो रीति काल की जो मैराथन क्लासेस आएगी उसी के साथ उसको कवर करेंगे। चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं, जो आज हम पढ़ने वाले हैं सगुण भक्ति काव्य परंपरा के अंतर्गत कृष्ण भक्ति काव्य परंपरा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक भी करिए और शेयर भी करिए स्टूडेंट्स, ठीक है। अगर आपको साहित्य से संबंधित कोई प्रश्न, कोई समस्या तो आप कमेंट कर सकते हैं और सब्सक्राइब करके जाइए अगर आपको हमारा पढ़ाना अच्छा लगता है, और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाली क्लासेस आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। चलिए स्टार्ट करें। कृष्ण भक्ति शाखा क्या है? कृष्ण भक्ति शाखा, ठीक है। देखिए इसकी भूमिका या हम कहें कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। तो कृष्ण भक्ति शाखा, हमें कृष्ण का उल्लेख सबसे पहले, सर्वप्रथम कृष्ण का उल्लेख ऋग्वेद में कृष्ण का उल्लेख है। हाँ, और कई स्टूडेंट्स का प्रश्न आ रहा है कि मैम ये किस बुक से आप पढ़ा रहे हैं, तो ये बुक है दृष्टि द विजन करके नेट जेआरएफ की। और दूसरी बात, इसमें से सिर्फ दृष्टि का ही कंटेंट नहीं है, सरस्वती पांडे हिंदी साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास करके जो बुक आती है, सरस्वती पांडे, गोविंद पांडे, उसकी बुक से भी कुछ कंटेंट मैंने विषय वस्तु ली है। और हिंदी साहित्य का आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जो पुस्तक है उसमें से भी कुछ विषय वस्तु, इस तरीके से एक मिक्सअप मिक्सअप करके मैंने नोट्स बनाए हैं जो आपको पीडीएफ फॉर्म में उपलब्ध करवाती हूँ, ठीक है। चलिए हम पढ़ें सर्वप्रथम सर्वप्रथम ऋग्वेद में कृष्ण का उल्लेख मिलता है। कृष्ण भक्ति शाखा जिसकी हम भूमिका पढ़ रहे हैं, उसके अंतर्गत हमें कृष्ण का सबसे पहले उल्लेख कहाँ मिलता है? तो ऋग्वेद में मिलता है। कहाँ पर मिलता है? ऋग्वेद में सबसे पहले कृष्ण शब्द का उल्लेख मिलता है, कृष्ण का उल्लेख मिलता है। आगे देखिए, ऋग्वेद के प्रथम मंडल में, अब ऋग्वेद में कहाँ? ऋग्वेद के प्रथम मंडल में कृष्ण का उल्लेख मिलता है। कहाँ पर? ऋग्वेद के प्रथम मंडल में किसका उल्लेख मिलता है? कृष्ण का उल्लेख मिलता है। इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त अष्टम व दशम मंडल में कुछ सूक्तों के रचयिता कृष्ण है। और इसके अलावा क्या है, अष्टम जो अष्टम मंडल है, आठवां मंडल और दशम मंडल, दसवें मंडल में कुछ सूक्त, कुछ सूक्तों के रचयिता कृष्ण है, जिन्होंने रचे हैं। ठीक है, तो कौन है? कृष्ण है। सबसे पहले कृष्ण का उल्लेख कहाँ पर मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। और ऋग्वेद के अष्टम व दशम मंडल में कुछ सूक्तों की रचयिता, रचना करने वाले कौन है? कृष्ण है। आठवें मंडल में आगे देखिए, आठवें मंडल के पिचासीवें सूक्त के रचयिता के रूप में कृष्ण का उल्लेख है। जो आठवां मंडल है और उसका 85 है जो सूक्त है, पिचासीवां सूक्त में के रचयिता के रूप में किसका उल्लेख है? कृष्ण जी का उल्लेख है। स्टूडेंट्स, ये तीनों पॉइंट्स बहुत महत्वपूर्ण है, आप इनको जरूर नोट डाउन करते हुए चलिए। चलिए आगे बढ़े। अब इस कृष्ण का, इस कृष्ण भक्ति शाखा की विशेषताएं क्या है, क्या भावगत विशेषता है, क्या भाव रखती हैं इस विशेषताओं इसकी? तो देखिए, शुद्धाद्वैतवाद व पुष्टि मार्ग। पुष्टि मार्ग किसने दिया? वल्लभाचार्य द्वारा। शुद्धाद्वैतवाद ये हमने दर्शनों में बहुत अच्छे तरीके से कवर किया है। ठीक है स्टूडेंट, वो क्लास आप देखिएगा, भक्ति काल की सेकंड क्लास है, जो क्लास सेकंड है, उसमें हमने सारे दर्शन को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है, डीप में पढ़ा है। ठीक है, शुद्धाद्वैतवाद व पुष्टि मार्ग, पुष्टि मार्ग वल्लभाचार्य द्वारा का प्रभाव, माधवाचार्य के द्वैतवाद व निम्बार्काचार्य के द्वैतवाद द्वैतवाद का भी प्रभाव है। और जो इसमें जो कृष्ण भक्ति शाखा है उसमें किस किस का प्रभाव है? एक तो शुद्धाद्वैतवाद का है, पुष्टि मार्ग वल्लभाचार्य का प्रभाव है, और माधवाचार्य के द्वैतवाद और निम्बार्काचार्य के द्वैतवाद द्वैतवाद का भी प्रभाव है। मतलब एक तो शुद्धाद्वैतवाद का, पुष्टि मार्ग का, और माधवाचार्य के द्वैतवाद का और निम्बार्काचार्य के द्वैताद्वैतवाद का किसके अंतर्गत प्रभाव है? कृष्ण भक्ति शाखा के अंदर इसका प्रभाव, मतलब इसका प्रचार एक तरीके से देखा गया है। ठीक है, इस प्रकार की भावना देखी गई है इसके अंतर्गत। फिर आगे देखिए, लीला में अखंड विश्वास। श्री कृष्ण जी की जो लीला है, जो मन, संपूर्ण लोक को, लोक को पसंद है, ठीक है, उसमें माधव्य रूप दिखता है, रास लीला, बाल लीला के रूप में कृष्ण का लोक रंजक स्वरूप दिखाई दिया, माधुर्य से पूर्ण लीलाओं का चित्रण है। और क्या है, एकदम मीठा लगने वाला माधुर्य, मधुर्य रस के रूप में लीलाओं का चित्रण किया गया है। किसके अंतर्गत? कृष्ण भक्ति शाखा के अंतर्गत। और देखिए फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए, वात्सल्य क्या विशद चित्रण हुआ है। वात्सल्य मतलब एक माँ का अपने बच्चे के प्रति किस प्रकार बच्चा अपनी रास लीलाएँ करता है, बाल लीलाएँ करता है, उसका चित्रण अच्छा तरीके से किया गया है। वात्सल्य एक माँ का अपने बच्चे के प्रति जो प्रेम है, वो भाव इसमें प्रकट हुआ है। ठीक है, एक प्रेम का भाव प्रकट हुआ है। प्रेम की विराट कल्पना, प्रेम की विराट कल्पना कृष्ण भक्ति शाखा में देखने को मिली है। कहने का तात्पर्य सहयोग के रूप में भी मिली है और वियोग के रूप में भी। जब कृष्ण से गोपियाँ का मिलन होता है, मिलती हैं, तब उसका वो भाव भी दिखाया गया है। राधा का, सीता सॉरी सीता नहीं, राधा का वो भाव भी दिखाया गया है, विराट कल्पना और वियोग भी। जब गोपियाँ कृष्ण से बिछुड़ जाती हैं, वो अलग होती हैं, तब उनकी विरह वेदना का भी उल्लेख बहुत अच्छे तरीके से किया गया है, प्रेम को विस्तार पूर्वक समझाया गया है। अब देखिए आगे नेक्स्ट, ये इनकी विशेषता है कि इस कृष्ण भक्ति टाइम पीरियड में किस प्रकार की विशेषताएँ थी, क्या था, भाव क्या थे इस धारा का आने का। ठीक है, तो वात्सल्य था माँ का अपने बच्चे के प्रति जो वात्सल्य भाव था, प्रेम का भाव था, उसकी बाल क्रीड़ाओं को देख करके जब एक माँ अपने प्यार को वात्सल्य के रूप में, एक आ, प्रेम के रूप में किस प्रकार अपनी माँ अपने बच्चे को दिखाती है, वो उसका बहुत अच्छा चित्रण किया गया है। प्रेम की विराट कल्पना, प्रेम को बहुत अच्छे तरीके से विस्तार से संयोग और वियोग दोनों रूप से समझाया गया है, संयोग रस और वियोग रस के द्वारा। नेक्स्ट देखिए भ्रमर गीत में, भ्रमर गीत में मौलिक उद्भावनाएँ। भ्रमर गीत मतलब भंवरे को माध्यम बना करके मौलिक महत्वपूर्ण रचनाओं, उद्भावना, उनकी भावनाओं को स्पष्ट किया गया है। युग जीवन से कम संबंध, युग जीवन से मतलब ये सांसारिक जीवन से कम संबंध है, प्रेम लीलाएँ ज्यादा हैं इसमें। कृष्ण की गोपियों के साथ, राधा के साथ, अपनी माँ के साथ, इस प्रकार की एक प्रेम लीला, बाल लीला, रास लीला ज्यादा है। नारी मुक्ति की प्रस्तावना हुई है, नारी को मुक्त रूप से दिखाया गया है। प्रकृति के साथ रागात्मक संबंध, मतलब प्रकृति के साथ रागात्मक संबंध का मतलब है प्रेम भक्ति, बहुत ज्यादा प्रेम भक्ति, रीति रिवाजों से की भी अलग जुनूनी भक्ति, ठीक है ना। इस तरीके की रागपूर्ण गीत से नहीं होगा इसका संबंध, रागपूर्ण मतलब पूर्ण रूप से इस प्रकृति के साथ जो है संबंध इस तरीके से दिखाया गया कि प्रेम भक्ति के रूप में बताया गया, ठीक है, जुनूनी भक्ति के रूप में ये बता, संबंध बताया गया, ठीक है। और प्रकृति पूरे तरीके से इस रूप में सबके साथ, सबका साथ देती है, ठीक है ना, इस माहौल का साथ देती है। जब प्रेम भक्ति और रा, रास लीला, बाल लीला होती है तो प्रकृति भी अपना एक चमत्कारपूर्ण रूप दिखाती है, ये बताया गया है इसके अंतर्गत। आगे देखिए स्टूडेंट, शिल्पगत विशेषताएं। आगे देखिए शिल्पगत विशेषताओं में क्या है स्टूडेंट्स कि जो किस प्रकार की भाषा थी, किस प्रकार के छंदों का प्रयोग किया गया, कौन-कौन से अलंकारों का प्रयोग किया गया काव्य कृष्ण भक्ति शाखा के अंतर्गत। तो देखिए शिल्पगत विशेषता में प्राय मुक्तक थे, ठीक है, मुक्तक प्रधान रचना थी, कुछ एक प्रबंध भी रही, क्षीण मतलब बिखरी हुई किस्म की प्रबंधात्मकता के कारण लीला पद की विशिष्ट संज्ञा है। मतलब ऐसा नहीं है कि पूरे तरीके से प्रबंधात्मक रचनाएं लिखी गई, कुछ किस्म से बिखरी हुई थी, क्षीण थी, ठीक है, प्रबंध रचनाएं, और छोटे छोटे दोहे लिखे गए इसके अंतर्गत। कृष्ण जी के लिए छोटे छोटे दोहों का, मुक्तक रचनाओं का प्रयोग किया गया, ठीक है। भाषा ब्रज भाषा रही और दोहे इसमें दोहा, कवि, सवैया आदि का प्रयोग किया गया। उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया और प्रतीकों का सफल प्रयोग किया गया। प्रतीकों के माध्यम से, कृष्ण के प्रतीकों के माध्यम से इनके इसमें काव्य धारा के अंतर्गत वर्णन किया गया। बिंब का बहुविधि प्रयोग किया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। जो महत्वपूर्ण है यहाँ से देखिए स्टूडेंट, कृष्ण काव्य परंपरा के प्रमुख संप्रदायों का परिचय। कृष्ण काव्य परंपरा में कौन कौन से संप्रदाय हुए, और यहाँ से प्रश्न हंड्रेड परसेंट आता है स्टूडेंट्स, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, आप इसको ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। चलिए कृष्ण काव्य परंपरा के प्रमुख संप्रदाय। पहला संप्रदाय सनकादिक निम्बार्क संप्रदाय, जिसके प्रवर्तक आचार्य निम्बार्काचार्य, 1114 से लेकर ग्यारह तक का इसका टाइम पीरियड है, और दार्शनिक मत इनका द्वैताद्वैतवाद, ठीक है। निम्बार्काचार्य संप्रदाय, निम्बार्का संप्रदाय, जिसको सनकादिक संप्रदाय भी कहते हैं, इनके आचार्य प्रवर्तक हैं निम्बार्काचार्य। इनके गुरु थे नारद मुनि और जन्म स्थान निम्बापुर मैसूर, ठीक है। इनके गुरु कौन थे? निम्बार्काचार्य के नारद मुनि और जन्म स्थान निम्बापुर मैसूर। ये महत्वपूर्ण है स्टूडेंट, ये सारणी आपको बहुत ढंग से याद करनी है। फिर है रुद्र संप्रदाय, ठीक है, इनके प्रवर्तक है विष्णु स्वामी वल्लभाचार्य, 1478 से 1530 तक का टाइम, और इनका दार्शनिक मत था शुद्धाद्वैतवाद, और गुरु है इनके विष्णु स्वामी और जन्म स्थान चंपारण, ठीक है। फिर नेक्स्ट है सखी संप्रदाय या हरिदासी संप्रदाय। सखी संप्रदाय या हरिदासी संप्रदाय, इनके प्रवर्तक है स्वामी हरिदास, 1478 से लेके 1578 का तक, अठहत्तर तक का टाइम पीरियड है, और इनके गुरु हैं आसधीर और जन्म स्थान है वृंदावन राजपुर, ठीक है। सखी संप्रदाय, सखी संप्रदाय या हरिदासी संप्रदाय भी कहा जाता है इनको। क्या कहा जाता है? सखी संप्रदाय या हरिदासी संप्रदाय। इनके गुरु, इनके प्रवर्तक हैं स्वामी हरिदास और गुरु हैं आसधीर, और इनका जन्म स्थान है वृंदावन राज, वृंदावन राजपुर, ठीक है। फिर देखिए गौड़ीय संप्रदाय, गौड़ीय संप्रदाय जिनके प्रवर्तक है चैतन्य महाप्रभु, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, और इनका जो दार्शनिक मत मत है वो अचिंतनीय भेदाभेद है। गुरु है केशव भारती और जन्म स्थान नवद्वीप बंगाल। फिर इसके बाद राधा वल्लभ, इनका राधा वल्लभ संप्रदाय, इनके हैं हरि हित हरिवंश, ठीक है। प्रवर्तक कौन है? हित हरिवंश। राधा वल्लभ संप्रदाय के जो प्रवर्तक है वो कौन है? हित हरिवंश। और इनके जो गुरु हैं गोपाल वल्लभ, और गांव है बांध बांध गांव मथुरा, ठीक है। गांव कौन सा है? बांध गांव मथुरा।
क्लियर स्टूडेंट्स? ठीक है, तो पांच संप्रदाय हमें बहुत अच्छे तरीके से कवर करने हैं। सनकादिक निम्बार्क संप्रदाय, रुद्र संप्रदाय, सखी जिसे हरिदासी संप्रदाय भी कहते हैं, गौड़ीय संप्रदाय और राधा वल्लभ संप्रदाय। ठीक है, चलिए आगे हम कवर करें। सबसे पहले निम्बार्क संप्रदाय, जिसको दूसरा नाम सनकादि संप्रदाय भी कहते हैं। ये कृष्ण भक्त, कृष्ण भक्ति से संबंधित ब्रजमंडल का प्रमुख वैष्णवीय संप्रदाय है। ये कौन सा संप्रदाय? वैष्णवीय संप्रदाय। और किसके आधार पर? कृष्ण भक्ति से संबंधित। कौन सी भक्ति से? यहाँ पर हम कृष्ण काव्य धारा पढ़ रहे हैं तो कृष्ण भक्ति से संबंधित ब्रजमंडल में ब्रज का मुख्य वैष्णवीय संप्रदाय है, विष्णु संप्रदाय, वैष्णवीय संप्रदाय। इस संप्रदाय में आदि उपद्रष्टा श्री हंस भगवान है। और जो उपद्रष्टा मतलब उपद्रष्टा के रूप में जो आदि उपद्रष्टा, प्राचीन उपद्रष्टा के रूप में हंस, श्री हंस भगवान है। कौन से भगवान है? श्री हंस भगवान है। आगे देखिए, निम्बार्क तक यह क्रम इस प्रकार रहा। श्री हंस भगवान, सनकादिक, नारद मुनि और आचार्य निम्बार्क। ठीक है, इस प्रकार से एक क्रम रहा। सबसे पहले श्री हंस भगवान, निम्बार्क तक का क्रम, निम्बार्काचार्य संप्रदाय में किस प्रकार से क्रम रहा था? श्री हंस भगवान, सनकादि, नारद मुनि, आचार्य निम्बार्क। ठीक है, फिर नारद मुनि और लास्ट में आचार्य निम्बार्क। आचार्य निम्बार्क, देखिए निम्बार्क का अर्थ क्या होता है। सबसे पहले निम्बार्क का अर्थ देखिए, नीम पर सूर्य के दर्शन कराने वाला, नीम पर सूर्य के दर्शन कराने वाला निम्बार्क। आगे देखिए आचार्य निम्बार्क के बारे में हम विस्तार पूर्वक पढ़ें थोड़ा, इसका बहुत जरूरी है इनका परिचय। आगे देखिए, नारद मुनि ने, नारद मुनि ने इनका, नारद मुनि इनको गुरु माना जाता है। नारद मुनि को इनका गुरु माना जाता है। किनको? नारद मुनि को। आचार्य निम्बार्क के गुरु कौन थे? नारद मुनि। शैशवावस्था में इनका नाम नियमानंद था। शैशवावस्था में इनका नाम क्या था? नियमानंद। आरुणि भी इनका एक नाम है। कौन सा? आरुणि भी इनका एक नाम है। ठीक है, तो ये ध्यान रखने, रखने योग्य बात है कि आचार्य निम्बार्क जी के गुरु कौन थे? नारद मुनि। शेषावस्था में इनका नाम नियमानंद था और आरुणि भी इनका एक अन्य नाम है। ठीक है, ब्रह्म सूत्रों के व्याख्याता बादरायण व्यास को निम्बार्क का समकालीन माना जाता है। हालांकि डॉक्टर भंडारकर इसे स्वीकार नहीं करते। ब्रह्म सूत्रों के व्याख्याता, जिन्होंने ब्रह्म सूत्र दिया, उनके व्याख्याता, उनकी व्याख्या करने वाले बादरायण व्यास, कौन से? बादरायण व्यास को निम्बार्क का समकालीन माना जाता है, लेकिन डॉक्टर भंडारकर ने इनको स्वीकार नहीं किया। तो स्टूडेंट ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। आगे देखिए, दक्षिण में जन्मे निम्बार्क की कर्मभूमि ब्रजमंडल ही रही। कौन सा? ब्रज स्थान ही रहा किनका जन्मे दक्षिण में, लेकिन उन्होंने अपना जीवन, उनकी कर्मभूमि, उनका कार्य करने की जो भूमि थी वो ब्रजमंडल रही। उन्होंने भगवान सूर्य व कृष्ण के सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है। किन्हें?
निम्बार्का, आचार्य निम्बार्काचार्य को भगवान सूर्य व कृष्ण के सुदर्शन चक्र का, किसके? भगवान सूर्य और कृष्ण के सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है आचार्य निम्बार्काचार्य। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट कि भगवान सूर्य व कृष्ण के सुदर्शन चक्र का अवतार किसे माना जाता है? आचार्य निम्बार्काचार्य को। अत्यंत अत्यंत सुंदर होने के कारण इनका नाम सुदर्शन भी था। आचार्य निम्बार्काचार्य सुंदर थे देखने में, तो अत्यंत सुंदर होने के कारण इनका नाम क्या था? सुदर्शन भी रहा। ठीक है, निम्बार्क का दार्शनिक सिद्धांत, निम्बार्क का जो दार्शनिक सिद्धांत था वो द्वैताद्वैत था, वो हम ऊपर सारणी में पढ़ चुके हैं, जिसे प्राचीन भेदाभेदवाद का नवीन रूप माना जाता है। जिसका प्राचीन भेदाभेदवाद का प्राचीन नवीन रूप माना जाता है। ठीक है स्टूडेंट, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आप इन चीजों को ध्यान रखिएगा। दक्षिण में जन्मे, ये तीन पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है स्टूडेंट्स कि दक्षिण में जन्मे निम्बार्क की कर्मभूमि ब्रजमंडल रही, इनको भगवान सूर्य व कृष्ण के सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है। अत्यंत सुंदर होने के कारण इनका नाम सुदर्शन रहा। आगे देखिए, देखिए ये वेदांत पारिजात सौरभ ब्रह्म सूत्र पर व्रती दस श्लोकी श्री कृष्ण स्वत राज, आगे मंत्र रहस्य षोडशी और प्रपन्य कल्पन वल्ली इनकी रचनाएँ हैं। किनकी? आचार्य निम्बार्क की रचनाएँ कौन सी है? पांच रचनाएं हैं। वेदांत पारिजात सौरभ महत्वपूर्ण है, ब्रह्म सूत्र पर रचित है वेदांत पारिजात सौरभ। दूसरी दस श्लोकी, तीसरी श्री कृष्ण स्वत राज और पांचवी मंत्र रहस्य षोडशी और सॉरी चौथी मंत्र मंत्र रहस्य षोडशी और लास्ट पांचवी है प्रपन्य कल्पन वल्ली। ये पांचों महत्वपूर्ण स्टूडेंट आचार्य निम्बार्काचार्य की जी की पांचों रचनाएं। अब देखिए इनके चार प्रधान शिष्य थे। इनके कितने? चार प्रधान शिष्य थे। कौन कौन से? श्री निवासाचार्य सबसे प्रसिद्ध शिष्य रहे। जो श्री निवासाचार्य थे वो सबसे प्रसिद्ध शिष्य रहे थे, जिनकी रचना वेदांत कौस्तुभ थी। जिनकी रचना क्या है? वेदांत कौस्तुभ। देखिए इनके चार प्रधान शिष्य थे। किनके? आचार्य निम्बार्काचार्य के चार प्रधान शिष्य थे। श्री निवासाचार्य सबसे प्रसिद्ध थे। सबसे प्रसिद्ध कौन थे? श्री निवासाचार्य, जिनकी रचना वेदांत कौस्तुभ थी। उनकी रचना क्या थी? श्री निवासाचार्य की वेदांत कौस्तुभ। इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट ये। अन्य तीन, जो अन्य तीन रचना शिष्य थे उनमें थे श्री औटुम्बाचार्य, श्री गोमुखाचार्य, श्री लक्ष्मण भट्ट। जो अन्य तीन थे श्री औटुम्बाचार्य, श्री गोमुखाचार्य, श्री लक्ष्मण भट्ट। ये महत्वपूर्ण है स्टूडेंट। आपको लगता होगा मैटर कठिन है, लेकिन आप मेरे साथ इसकी बेहतरीन तैयारी करते चलिए तो आपको कठिन नहीं लगेगा, क्योंकि इस प्लेटफॉर्म पर मैंने एकदम सीक्वेंस से आपको क्रमबद्ध तरीके से सारी सीरीज लेकर के आई हूँ। इसके आगे हम आज रात को रीति काल की क्लासेस भी लेकर के आएंगे। रीति काल का फर्स्ट क्लास आएगी सामान्य परिचय। ये भक्ति काल का एक हमारा बचा हुआ टॉपिक था जिसको आज हमें क्लास में कवर करना बहुत जरूरी था। इस तरीके से हम भक्ति काल, संपूर्ण आदि काल को भी बहुत अच्छे तरीके से पढ़ते चलेंगे। पंद्रह मार्च से मैं काव्य शास्त्र की क्लासेस लेकर के आऊंगी और जैसे ही हमारी काव्य शास्त्र की क्लास कंप्लीट होएगी और साहित्य हमारा 10 अप्रैल तक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम व्याकरण को बहुत ही अच्छे तरीके से विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। कहने का तात्पर्य यह है कि हिंदी को कहीं से भी हम छोड़ेंगे नहीं, बढ़िया तरीके से तैयार करेंगे। जो मूल पुस्तक है, मैंने कुछ दो तीन बुक्स स्टार्ट कर रखी थी, उन बुक्स को भी कंप्लीट करवाऊंगी। मूल किताबों को जरूर वापस से लेकर के आऊंगी, उसमें से हम आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बुक्स और जितनी भी हिंदी की महत्वपूर्ण किताबें हैं उस इस प्लेटफॉर्म पे बहुत मजे से और बहुत विस्तार से पढ़ेंगे, ठीक है। आगे आने वाली क्लासेस में आपको बहुत कुछ मिलता मिलता जाएगा। आप जरूर कंटेंट हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहें, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस को शेयर करें। चलिए, ये बातें अलग हैं, अब पढ़ते हैं। चलिए आगे देखिए, इनके चार प्रधान शिष्य थे आचार्य निम्बार्काचार्य के। सबसे पहले श्री निवासाचार्य प्रसिद्ध हैं और जिनकी रचना वेदांत कौस्तुभ है। इनकी रचना कौन सी है? वेदांत कौस्तुभ। किनकी? श्री निवासाचार्य की, आचार्य निम्बार्काचार्य की नहीं, श्री निवासाचार्य की रचना कौन सी है? वेदांत कौस्तुभ है। और तीन अन्य तीन रचनाएं, सॉरी अन्य तीन जो शिष्य हैं उनमें श्री औटुम्बाचार्य, एक मिनट मैं स्क्रीन थोड़ी बड़ी कर दूं, शायद आपको छोटा ना लगे। देखिए, श्री औटुम्बाचार्य इनके तीन शिष्य है। फिर जो तीस तीन दूसरे थे श्री गोमुखाचार्य और श्री लक्ष्मण भट्ट, ये तीन अन्य है। भक्ति के लिए विष्णु के स्थान पर कृष्ण के सगुण रूप का सर्वप्रथम प्रतिपादन आचार्य निम्बार्क ने ही किया। क्या किया? भक्ति के लिए विष्णु के स्थान पर, ये इंपॉर्टेंट है, भक्ति के लिए विष्णु के स्थान पर कृष्ण के सगुण रूप, कृष्ण के सगुण रूप सामने साक्षात मूर्ति के रूप में सर्वप्रथम प्रतिपादन आचार्य निम्बार्क ने किया था। क्लियर? ये पैराग्राफ बहुत महत्वपूर्ण है और ऊपर की रचना है, तो आप इसको नोट डाउन करके बढ़िया तरीके से याद करिएगा। आगे देखिए, निम्बार्क संप्रदाय की सबसे बड़ी गद्दी, निम्बार्क संप्रदाय की सबसे बड़ी गद्दी राजस्थान के सलेमाबाद अजमेर में है। निम्बार्क संप्रदाय की सबसे बड़ी गद्दी राजस्थान के सलेमाबाद अजमेर में है, ठीक है। आगे देखिए, ये भी मैं आपको समझा रही हूँ। वृंदावन में श्री जी की बड़ी कुंज स्थान पर निम्बार्क संप्रदाय का प्रमुख केंद्र है। अब निम्बार्क संप्रदाय का वृंदावन में सबसे बड़ा केंद्र कौन सा है? श्री जी की बड़ी कुंज। श्री जी की बड़ी कुंज स्थान पर निम्बार्क संप्रदाय का बहुत बड़ा प्रमुख केंद्र है, ठीक है। कहां पर? वृंदावन में जगह श्री जी की बड़ी कुंज स्थान प्रमुख केंद्र है किनका? निम्बार्क संप्रदाय का। अब निम्बार्क संप्रदाय में किस प्रकार से स्थापित मूर्ति होती थी? देखिए, कृष्ण के वामार्ग में, कृष्ण के, एक मिनट में ये क्लियर करूं, कृष्ण के वामार्ग में मतलब बाएं ओर सुशोभित राधा के स्वकीय रूप का विधान है, स्वकीय रूप का विधान है। एक मिनट इसको छोटा करूं मैं, एक मिनट।
हम्म। देखिए, इसमें क्या होता है, किस प्रकार से निम्बार्क संप्रदाय में कृष्ण के रूप की पूजा होती है तो कृष्ण के वामार्ग में बाएँ और सुशोभित राधा के स्वकीय स्वकीय मतलब जो अपने पति से ही प्रेम करती है, ठीक है, स्वकीय पूर्ण रूप से समर्पित होती है, राधा के स्वकीय रूप का विधान है इनके निम्बार्क संप्रदाय में। क्लियर? ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने यहाँ पे नोट डाउन करा है कि ये प्रश्न भी पूछा जाता है निम्बार्क संप्रदाय के अनुसार। चलिए आगे क्लियर करें और अब है हमारा निम्बार्क संप्रदाय कंप्लीट हुआ, अब है वल्लभ वल्लभ संप्रदाय या वल्लभाचार्य। ये सिकंदर लोदी और बाबर के समकालीन थे। ये किनके? सिक चलिए आगे और क्लियर करें कि वल्लभ संप्रदाय वल्लभ संप्रदाय क्या है, किन्होंने स्थापित किया, तो इनके संप्रदाय के वल्लभाचार्य, वल्लभ संप्रदाय के कौन थे? वल्लभाचार्य। और ये किनके समकालीन थे? तो ये सिकंदर लोदी और बाबर के समकालीन थे। किनके सिकंदर, किनके समकालीन थे? तो बाबर और सिकंदर लोदी के समकालीन थे। अब देखिए इनका जन्म संवत 1535, इनका जन्म संवत 1535 वैशाख कृष्ण 11 को, मृत्यु संवत 1587 आषाढ़ शुक्ल 3 को हुई। इनकी इनकी पत्नी मधुमंगल और दो पुत्र गोपीनाथ और विट्ठलनाथ थे। वल्लभाचार्य की पत्नी का नाम है मधुमंगल। क्या है इनकी पत्नी का नाम? मधुमंगल और दो पुत्र गोपीनाथ और विट्ठलनाथ थे। देखिए इस प्रकार से जब आपको अभी देख, जो याद रखने लायक चीज है वो सबसे महत्वपूर्ण ये है कि इनकी पत्नी मधुमंगल और पुत्र गोपीनाथ और विट्ठलनाथ, दो पुत्र हुए इनके, गोपीनाथ और विट्ठलनाथ। ठीक है, अब देखिए इनका जो जन्म, ये टाइम पीरियड है जन्म का, इस तरीके से ध्यान रखिए। जन्म संवत 1535, ये ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है, वैशाख कृष्ण 11 को और मृत्यु मृत्यु पंद्रह सौ फिफ्टीन एटी सेवन में। ठीक है, आशा शुक्ल 3, ये ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, एक तो जन्म और एक ही है। आगे देखिए इसको, इन्होंने सगुण को ब्रह्म का असली पारमार्थिक रूप बताया। इन्होंने क्या करा, सगुण को, सगुण भाव को जो साक्षात रूप से मूर्ति पूजा और उपासना में विश्वास करते थे, ठीक है, इन्होंने सगुण को ब्रह्म का मतलब उस परमात्मा का असली पारमार्थिक परम अर्थ के रूप में उस परमात्मा का रूप बताया और निर्गुण को उसका अक्षत तिरोहित रूप कहा। ठीक है, और निर्गुण को क्या कहा, अक्षत तिरोहित रूप। कहने का तात्पर्य उन्होंने सगुण को महत्व दिया। उन्होंने कहा सगुण के आधार पर आप ब्रह्म को प्राप्त कर सकते हैं, उनकी, उनको उनकी उपासना कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट, वल्लभाचार्य ने पुष्टि मार्ग का प्रवर्तन किया। वल्लभाचार्य ने, ये इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ पर कि वल्लभाचार्य ने कौन से मार्ग का प्रवर्तन किया था, तो पुष्टि मार्ग का। पुष्टि का अर्थ होता है पोषण का अर्थ।
पुष्टि मतलब पोषण, ठीक है। पुष्टि का मतलब क्या होता है? पोषण। और इसका अर्थ क्या हुआ? भगवान की कृपा या अनुग्रह। हम भगवान की कृपा से, उनके अनुग्रह से उस ब्रह्म को प्राप्त कर सकते हैं, उस प-, उसके परमार्थिक को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है ना, उस परम अर्थ को हम समझ सकते हैं, ठीक है। पुष्टि का अर्थ या पोषण का अर्थ क्या होता है? भगवान की कृपा और भगवान का अनुग्रह, उनके शरण में। भगवान के अनुग्रह से ही जीव की प्रवृत्ति प्रेम लक्षणा भक्ति की ओर बढ़ती है। कहने का मतलब है जब भगवान का अनुग्रह होता है, भगवान उनको बच्चे को अपने पास बुलाता है, तो, तो ही किसी जीव की, किसी प्राणी की प्रवृत्ति, सोच उस प्रेम लक्षण की भक्ति की ओर होती है, उसका प-, प्रेम उस परमात्मा के, उस ईश्वर के प्रति बढ़ता जाता है। कब? जब भगवान की कृपा होती है, ठीक है। तो पुष्टि मार्ग का अर्थ ये हुआ। चलिए आगे, पोषण को पाने, पोषण को पाने के लिए, एक मिनट, पोषण के भाव को स्पष्ट करने के लिए, पोषण मतलब पाने के लिए, किसकी? परमात्मा की प्यार को पाने के लिए, प्रेम को मा-, पाने के लिए, पोषण के भाव को स्पष्ट करने के लिए भक्ति के दो रूप बताए गए हैं, ठीक है। क्या रूप बताए गए हैं भक्ति के? साधन रूप और साध्य रूप। साधन रूप में भक्त को प्रयत्न करना होता है पुष्टि को प्राप्त करने के लिए, मतलब भगवान के प्रेम को प्राप्त करने के लिए, उस प्रेम लक्षणा भक्ति को प्राप्त करने के लिए दो साधन बताए गए हैं। एक तो दो प्रकार बताए गए, एक तो साधन रूप और दूसरा साध्य रूप। कौन से दो रूप बताए गए हैं उस परमात्मा को प्राप्त करने के लिए, उस प्रेम को? तो पहले साधन रूप है, साधन रूप में भक्त को प्रयत्न करना पड़ता है। जैसे एक पूजा करने के लिए उसको व्रत, उपवास, प्यार, परमात्मा के प्रति प्यार, भक्ति, ये प्रयत्न करना पड़ता है। परंतु साध्य रूप में भक्त सब कुछ विसर्जित, विसर्जित करके भगवान की शरण में आ जाता है और साध्य रूप में वो सब कुछ त्याग देता है। जैसे मीरा का, ठीक है ना, उन्होंने सब कुछ त्याग दिया उस श्री कृष्ण के लिए, घर बार सब कुछ छोड़ करके साध्य रूप में भक्त सब कुछ विसर्जित करके, सब कुछ समाप्त करके उस भगवान की शरण में आ जाता है। तो ये साध्य रूप होता है। साधन रूप में व्रत करके और उनके गीत गा करके, उनका ध्यान कर करके, उनकी पूजा करके, ये एक प्रयत्न होते हैं जो साध्य रूप में। तो पोषण के भाव को स्पष्ट करने के लिए भक्ति के दो रूप बताए, एक तो साधन रूप और दूसरा साध्य रूप। फिर देखिए, पुष्टि मार्गी भक्ति में प्रभु अपने भक्त का स्वयं ध्यान रखते हैं और प्रभु ही है, और अंत में देखा जाए तो प्रभु ही अपने भक्त का ध्यान रखते हैं। मानव तो सिर्फ इस संसार का एक माध्यम है अपने आप को चलाने के लिए, लेकिन चलाता तो उसको स्वयं परमात्मा ही है। तो पुष्टि मार्गी में भक्ति प्रभु, भक्ति में प्रभु अपने भक्त का स्वयं ध्यान रखते हैं, ठीक है, प्रेम के माध्यम से ये पूजा की जाती है। आगे देखिए, नेक्स्ट, इन्होंने जी, इन्होंने जीव तीन प्रकार के बताए, एक पुष्टि जीव, दूसरा मर्यादा जीव, तीसरा प्रवाह जीव। जीव तीन प्रकार के जीव बताए हैं। पुष्टि जीव जो भगवान का अनुग्रह वह नित्य लीला लीला में प्रवेश रहता है, करता है, जो भगवान को बहुत ध्याता है, बहुत पूजा पाठ सब कुछ करता है और नित्य लीला, निरंतर लीला में खोया रहता है, पुष्टि जीव। और दूसरा होता है मर्यादा जीव, जो वेदों का अनुसरण वह स्वर्ग की प्राप्ति करता है, जो वेदों का अनुसरण करता है, वेदों के अनुसार चलता है और स्वर्ग की प्राप्ति करता है। थर्ड है प्रवाह जीव, जो सांसारिक सुख भोग में लिप्त रहता है, संसार में लिप्त रहता है, कभी उसको भगवान की याद आ गई तो भगवान को याद कर लेता है, ठीक है, तो कभी कुछ हो गया तो याद कर लेगा, कभी उसके पास दुख आ गया तो मतलब सांसारिक सुख भोग में ही लिप्त रहता है। तो तीन प्रकार के जीव इन्होंने बताए हैं वल्लभाचार्य ने, ठीक है, पुष्टि जीव, मर्यादा जीव और प्रभाव जीव, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, पुष्टि मार्गी भक्ति को रागानु रागानुगा भक्ति कहते हैं। रागानु रागानुगा भक्ति होती है मस्त रूप में, मतलब एकदम नृत्य करते हुए, मन मचलते हुए, मतलब इस तरीके से मस्ती में, खूब मस्ती में मतलब डूब जाना। जैसे किसी गाने को सुन के आप रम जाते हो ना, उसी तरीके की पुष्टि मार्गी भक्ति क्या होती है, रागानुराग भक्ति, जो मस्त हो जाता है, पता ही नहीं पड़ता, इस तरीके से भगवान की भक्ति में लीन हो जाना, ठीक है। इसके दो रूप है, एक काम रूपा, दूसरा संबंध रूपा। देखिए मस्त रूप एक काम रूपा और एक संबंध रूपा। एक रूप में वो भगवान को पति के रूप में मान लेती है और वो राग उस उस अनुराग में खो जाती है। और एक होता है संबंध, उस परमात्मा, उस भगवान के साथ, कृष्ण के रूप के साथ आप अपना कैसा संबंध बना रहे हैं, ठीक है ना। एक तो काम रूपा में तो पति के रूप में, और संबंध रूपा में आप उसको पुत्र के रूप में, बच्चे के रूप में, किसी भी रूप में आप उसको प्राप्त कर सकते हैं, उस भक्त और भक्त और भगवान के रूप में, इस तरीके से, ठीक है। तो पुष्टि मार्गी भक्ति को रागानु भक्ति भी कहते हैं, रागानुराग भक्ति। और रागानुराग भक्ति का अर्थ होता है मस्त रूप की भक्ति। ये दो भाग होते हैं, काम रूप और संबंध रूपा, ठीक है। समझ में आ रहा है ना आपको? बस समझ में आना चाहिए, ठीक है। समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा कि हाँ मैम यहाँ पे समझ में नहीं आया। और जब कुछ नहीं समझ में आता तो भी आप कमेंट करिएगा कि मैम ये चीज़ हमें नहीं समझ में आई, तो मैं स्पेशल भले एक मिनट की वीडियो, दो मिनट की वीडियो होगी, उसको डिस्क्राइब जरूर करूँगी, ठीक है। आप कमेंट ही नहीं करते, आप तो कमेंट बस ये करते हैं कि हाँ मैम ये किस तरीके का टॉपिक, आप ये भी करिए कि ये चीज़ नहीं समझ में आई, क्योंकि जो अध्ययन होता है ना, जो पढ़ाई होती है, वो टू वे प्रोसेस होता है टीचर और स्टूडेंट का। आगे आने वाली क्लासेस में मैं लाइव क्लासेस भी लूंगी, जब मैं थोड़ा अपने फ्री होंगी तो मैं एक फिक्स टाइम आपको दूंगी जिसमें मैं लाइव लाइव क्लासेस लूंगी, ठीक है। चलिए आगे देखिए, इनकी रचनाएं इस प्रकार है। किनकी?
किनकी? वल्लभाचार्य जी की, ठीक है ना। इनकी रचना इस प्रकार है, पूर्व मीमांसा भाष्य, इनका थोड़ा सा अंश मिलता है, उत्तर मीमांसा या ब्रह्म सूत्र भाष्य, ये प्रसिद्ध नाम है अणुभाष्य। देखिए एक बार इसको ध्यान से पढ़िए, वल्लभाचार्य जी की पूर्व मीमांसा भाष्य, इनका थोड़ा सा अंश मिलता है पूर्व मीमांसा का। फिर है उत्तर मीमांसा, जिसका दूसरा नाम ब्रह्म सूत्र भाष्य है, प्रसिद्ध नाम है अणुभाष्य। आचार्य द्वारा प्रतिपादित शुद्धाद्वैत का यह प्रधान दार्शनिक ग्रंथ है, ठीक है। इस ग्रंथ के अंत में डेढ़ अध्याय विट्ठलनाथ, किसने? विट्ठलनाथ ने, उनके पुत्र थे ना वल्लभाचार्य जी के, ठीक है, विट्ठलनाथ ने लिख करके पूरा किया। इनके दो पुत्र थे, कौन कौन से पता पढ़ा ना आपने अभी, कौन से पुत्र थे इनके दो? देखिए इनके आचार्य वल्लभाचार्य जी के, वल्लभाचार्य जी के दो पुत्र थे, गोपीनाथ और विट्ठलनाथ। तो इनकी जो दूसरी कथा थी ना, उसको इन्होंने जो पूरा किया वो विट्ठलनाथ ने किया, ठीक है। आगे देखिए, ये तो अष्टशाप आ गया, हाँ ये देखिए उत्तर मीमांसा ब्रह्मसूत्र भाष्य भी कहा जाता है और प्रसिद्ध नाम है ब्रह्मसूत्र भाष्य, अणुभाष्य भी कहा जाता है इसका, ठीक है, प्रसिद्ध नाम इसका अणुभाष्य भी है। आचार्य द्वारा प्रतिपादित शुद्धाद्वैत का ये प्रधान दार्शनिक ग्रंथ है। कौन सा? आचार्य द्वारा प्रतिपादित, मतलब वल्लभाचार्य द्वारा प्रतिपादित शुद्धाद्वैत का ये दार्शनिक प्रथम में, मतलब बहुत प्रधान है। और इस ग्रंथ के अंत का डेढ़ अध्याय किसने? विट्ठल नाथ ने लिख करके पूरा किया। फिर है श्रीमद् भागवत की सूक्ष्म टीका जो अनुपलब्ध प्राप्त नहीं हुई है। फिर है सुबोधनी टीका, इसका भी कुछ अंश ही मिलता है सुबोधनी टीका का भी। और फिर नेक्स्ट है तत्वदीप निबंध, ये सारी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तत्वदीप निबंध शॉर्ट नोट्स में आप बनाते हुए चलिएगा अपने नोट्स, और इनमें ये रचनाएं जरूर लिखिएगा। तत्वदीप निबंध नेक्स्ट है। फिर सोलह छोटे छोटे प्रकरण उपलब्ध है, ठीक है, सोलह छोटे छोटे प्रकरण ग्रंथ हैं जिनको पुष्टि प्रभा मर्यादा इनमें प्रसिद्ध ग्रंथ है। सोलह छोटे छोटे प्रकरण वाले ग्रंथ हैं जिनमें ये पुष्टि प्रभा मर्यादा प्रसिद्ध ग्रंथ है, जिसे मूलचंद जिसे मूलचंद तुलसीदास तेती तेलीवाला ने संपादित किया। किसने संपादित किया? जिसे मूलचंद तुलसीदास, जिसे मूलचंद तुलसीदास तेलीवाला ने संपादित किया। देखो सोलह छोटे छोटे प्रकरण है, उसमें से पुष्टि प्रभा मर्यादा, कौन सा? पुष्टि प्रभा मर्यादा, इन ये प्रसिद्ध ग्रंथ है जिसे मूलचंद तुलसीदास तेलीवाला ने संपादित किया। क्लियर? एक दो बार आप वीडियो सुनिएगा, आपको सारा चीजें और डिस्क्राइब समझ में आएंगी। अब हम पढ़ेंगे अष्टचाप, अष्टशाप, सॉरी अष्टचाप नहीं, अष्टशाप, अष्टछाप, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण है और आने वाले सभी एग्जाम्स में और जो पूर्व के आए हुए एग्जाम्स हैं उनमें हमेशा ये प्रश्न पूछा गया है। अष्टचाप, मेरा अष्टचाप क्यों निकल रहा है, अष्टशाप, ठीक है, अष्टछाप वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ ने सन फिफ्टी सिक्सटी फाइव ईस्वी में अष्टछाप की स्थापना करी, ठीक है।
अष्टछाप वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ, वल्लभाचार्य के पुत्र कौन? विट्ठलनाथ। सन 1565 में, पंद्रह में अष्टछाप की स्थापना करी। किसकी स्थापना करी? अष्टछाप की। इंपॉर्टेंट है, वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ ने, जिन्होंने रचना भी पूरी करी थी उनकी डेढ़ अध्याय, वल्लभाचार्य के पुत्र पुत्र विट्ठलनाथ ने सन पंद्रह में अष्टछाप की स्थापना करी। ठीक है, आगे देखिए, अष्टछाप के कवियों में चार शिष्य वल्लभाचार्य के तथा चार शिष्य विट्ठलनाथ के हैं। जो अष्टछाप बना हुआ था उनके कवियों का एक कवि थे, ठीक है, उनके कवियों में चार तो किसके, चार शिष्य किसके थे? वल्लभाचार्य, उनके पिता के, ठीक है, चार शिष्य किनके थे? उनके पिता के, और चार शिष्य विट्ठलनाथ के थे। ये आठ भक्त श्री नाथ जी की नित्य लीला के अतरंग अंतरंग सखाओं के रूप में सदैव इनके साथ रहते थे। ये जो आठों ही भक्त थे जिनको अष्टछाप नाम दिया गया, ये आठों ही भक्त श्री नाथ जी की, श्रीनाथ मतलब श्री कृष्ण जी की, श्रीनाथ जी की नित्य लीला में जो रोज वो लीला करते थे, जो के अंतरंग सखाओं के मतलब महत्वपूर्ण सखाओं के रूप में सदैव एक साथ रहते थे, इसी कारण इन्हें अष्ट सखा भी कहते थे। क्लियर? ठीक है, इनको अष्ट सखा, अष्टछाप ये सब कहा जाता था, क्योंकि ये आठों ही भक्त जो थे श्रीनाथ जी की जो लीला होती थी उसमें महत्वपूर्ण सखाओं के रूप में, मित्रों के रूप में होते थे। ठीक है, आगे देखिए, गोवर्धन में, गोवर्धन में श्रीनाथ जी की प्रतिष्ठा के बाद ये आठों सखा वहां सेवा के लिए प्रस्तुत हो गए। इन्होंने अपनी सेवाएं वहां पर दी। अष्टछाप के कवि पुष्टि मार्गी सेवा विधि के विधि में भी पूर्ण सहयोग देते थे। पुष्टि मार्गी जो सेवा थी उसमें भी ये पूर्ण रूप से सहयोग देते थे। कौन से? ये आठों कवि। देखिए, अष्ट रसखान की वार्ता, अष्ट सखान, अष्ट सखान की वार्ता पर श्री हरिराय की भाव प्रकाश नामक टिप्पणी में आठ सखाओं के लीलात्मक स्वरूप, लीला शक्ति व अविरक्त स्वभाव का विस्तार से उल्लेख है। जो अष्ट सखान की वार्ता है, ठीक है, रचना पर श्री हरिराय की भाव प्रकाश नामक, श्री हरिराय की भाव प्रकाश नामक टिप्पणी में आठों सखाओं, जो अष्टछाप के जो कवि हैं, आठों सखाओं की लीलात्मक स्वरूप को बताया गया है, लीला शक्ति को बताया गया है व अविरक्त स्वभाव का विस्तार से उल्लेख किया गया है। उनके अविरक्त, उनके एकदम निस्वार्थ भाव के स्वभाव को विस्तार से बताया गया है। अब आगे देखिए स्टूडेंट्स, ये महत्वपूर्ण नहीं है। अब इधर आइए, जो इनके जो अष्ट कवि कौन कौन से थे, ठीक है, ये ध्यान रखिए। अष्टछाप जो कवियों का विवरण है वो ध्यान रखने योग्य बात है जो आपको ध्यान रखना है। देखिए इधर ये वल्लभाचार्य के शिष्य हैं। वल्लभाचार्य के शिष्य कौन है? कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास और कृष्णदास। कौन कौन है स्टूडेंट्स? मैं बीच में आ जाती हूँ, ठीक है ना। वल्लभाचार्य के शिष्य कौन है? कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास। के एस पी के, के एस पी के, ये इसकी शॉर्ट फॉर्म बता, बना दीजिए। किनकी? वल्लभाचार्य के शिष्य की कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास। रटना ही है, हंड्रेड परसेंट इस चीज को याद रखना ही है। इनके सीक्वेंस में पूछे जाते हैं। तो कुंभन दास का टाइम पीरियड है, देखिए कुंभन दास का टाइम पीरियड क्या है, देखिए कुंभन दास का चौदह सौ अड़सठ, सूरदास का चौदह सौ अठहत्तर, परमानंद दास चौदह सौ तिरानवे, कृष्णदास का छियानवे, चौदह सौ छियानवे, fourteen sixty eight, fourteen seventy eight, fourteen ninety three, fourteen ninety six. Vallabhacharya के शिष्य थे के एस पी के, कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास, ठीक है, ये वल्लभाचार्य के थे। अब हम जो पढ़ेंगे नेक्स्ट विट्ठलाचार्य के, विट्ठलानाथ, विट्ठलनाथ के, विट्ठलनाथ के ट्रिक है गोछी, गोछी चंद, गोविंद स्वामी, छित स्वामी, चतुर्भुज दास, नंददास। इनके कौन से थे? गोविंद स्वामी, छित स्वामी, चतुर्भुज दास, नंददास, गोछी चंद। विट्ठलनाथ के शिष्य रहे 1505, 1515, 1530, 1533। इस प्रकार से आप क्रम से इनके शिष्यों के नाम, इनकी रचनाओं और इनके टाइम पीरियड, समय सीमा को भी याद रखिएगा। वल्लभाचार्य के चार थे, के एस पी के, इनकी देखिए ट्रिक, के एस पी के, कुंभन, सूर, परमानंद और कृष्ण, और फिर गोचीचंद, गोविंद स्वामी, छित स्वामी, चतुर्भुज दास, नंददास, ये विट्ठलनाथ के शिष्य थे। चलिए आगे बढ़े अब कुंभन दास, महत्वपूर्ण है स्टूडेंट्स ये, ठीक है, अष्टछाप के कवि कुंभन दास। ये अष्टछाप कवियों में कुंभन दास सबसे वरिष्ठ, सबसे वरिष्ठ मतलब सबसे बड़े, व नंददास सबसे कनिष्ठ, नंददास सबसे छोटे थे। अष्टछाप कवियों में कुंभन दास सबसे बड़े थे और नंददास सबसे छोटे थे, कनिष्ठ थे। कुंभन दास अकबर के निमंत्रण पर फतेहपुर सीकरी गए थे। कुंभन दास किनके कहने पर, किनके निमंत्रण पर? तो फतेहपुर सीकरी, अकबर के कहने पर ये फतेहपुर सीकरी गए थे। उन्होंने, उन्होंने अफसोस जा-, अफसोस जाहिर करते हुए लिखा, जो लिखा वो सुनिए, क्या लिखा? संतन को कहाँ सीकरी सो काम, आवत जात पनैया टूटी बिसरी र-, गयो हरि नाम। मतलब संतों को कहाँ सीकरी तक का काम है, आवत जात पनैया, आने जाने में ही पनैया मतलब पेड़ टूट गए, बिसार ग्रहो, बिसार गयो हरि राम, और हरि नाम का मतलब उस कृष्ण को हम भूल गए, उस कृष्ण, उस हरि ना-, हरि नाम को, उस परमा भगवान के नाम को हम भूल गए। संतन को कोई काम नहीं है कि वो सीकरी तक पहुंचे। इसमें तो हमारे आवत जात, आने जाने के साथ ही हमारे क्या हुए, पन्हैया टूटी, पेड़ टूट गए, दर्द हो गए, दुख गए, इस तरीके का बिसरी गयो हरि नाम, बिसरी गयो मतलब हम भूल गए उस परमात्मा के, उस कृष्ण का नाम कोई। तो कुंभन दास किसके कहने पर फतेहपुर सीकरी गए थे? तो अकबर के।
सन 1942, सॉरी 1492 में वल्लभाचार्य से दीक्षा ग्रहण करी। इन्होंने दीक्षा ग्रहण किनके द्वारा, किनके साथ करी, किनके पास करी? वल्लभाचार्य के। वल्लभाचार्य के, ये वल्लभाचार्य से आयु में वरिष्ठ थे, ठीक है। ये वल्लभाचार्य से आयु में क्या थे? बड़े थे, वरिष्ठ थे। आगे देखिए सूरदास बहुत महत्वपूर्ण है। आ, कृष्ण भक्ति शाखा के अंतर्गत सूरदास और अष्टछाप कवियों को तो आपको बहुत अच्छे तरीके से कवर करते हुए चलना है, ठीक है। सूरदास, सूर का जन्म वैशाख शुक्ल पांच दिन मंगलवार संवत 1535 विक्रमी सन 1478 में हुआ था, ठीक है। तो आप ध्यान रखिए सन 1478 ये चीज। ये वल्लभाचार्य से 10 दिन छोटे थे। ये वल्लभाचार्य से कितने दिन? 10 दिन छोटे थे। तमाम विवादों के बीच सन 1478 को ही इनका जन्म स्थिर किया गया। मतलब इनके जन्म को लेके काफी उलझाव था, विवाद थे, और अंत में कहा गया कि इनका जन्म सूरदास जी का 1478 में माना गया, ठीक है। कई इनके जन्म स्थान को लेकर भी विवाद करते हैं, और जो विवाद करते हैं उनका और जो दूसरा नाम बताते हैं उनका, दोनों का नाम ध्यान रखना हमें, उन आचार्यों का, साहित्यकारों का नाम याद रखना आवश्यक है। देखिए सूरदास के जन्म स्थान के विषय में विद्वानों में मतभेद है। कुछ इनको रुनकता गौघाट बताते हैं तो कुछ सीही बताते हैं। तो रुनकता और गौघाट को बताने वाले हैं डॉक्टर श्याम सुंदर दास, रामचंद्र शुक्ल, हरिप्रसाद द्विवेदी। हरिप्रसाद द्विवेदी जी, रामचंद्र शुक्ल जी और श्याम सुंदर दास, ये जो सूरदास का जन्म स्थान बताते हैं रुनकता गौघाट। क्लियर। सीही को बताते हैं डॉक्टर नगेंद्र गणपति चंद्रगुप्त। सीही स्थान जो बताते हैं, सीही एक जगह का नाम है, डॉक्टर नगेंद्र और गणपति चंद्रगुप्त सीही को बताते हैं। सूर के जन्म स्थान के विषय में अलग अलग विचार हैं कि कोई रुनकता, कोई गौघाट बता, रुनकता गौघाट बताते हैं तो कोई सीही बताते हैं। तो इसको ध्यान रखिएगा, जो गौघाट बताते हैं मतलब गौघाट मतलब रुनकता, तो श्याम राम प्रसाद, श्याम राम प्रसाद, श्याम राम प्रसाद गौघाट, सीही नगेंद्र गणपति, सीही नगेंद्र गणपति, इस प्रकार से याद रखिए। अब देखिए नेक्स्ट, भक्तमाल नाभादास, चौरासी वैष्णव की वार्ता गोकुलनाथ, वल्लभ दिग्विजय यदुनाथ आदि में सूर्य के विषय में जानकारी मिलती है। सूर, सूर के विषय में मतलब सूरदास के विषय में जानकारी मिलती है। कहाँ कहाँ से? भक्तमाल जो नाभादास कृत भक्तमाल है, चौरासी वैष्णव की वार्ता गोकुलनाथ की, और वल्लभ दिग्विजय यदुनाथ जो वल्लभ दिग्विजय रचित है यदुनाथ जी के द्वारा, उसमें सूर के विषय में हमें जानकारी मिलती है। चलिए आगे बढ़ें। उम्मीद करती हूँ आपको क्लास अच्छी लगती होगी। क्लास अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि हमारे इस ग्रुप में, हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बड़ी फैमिली बने, ठीक है। चलिए आगे, शुक्ल जी ने चौरासी वैष्णव की वार्ता के आधार पर संवत 1580 में, शुक्ल जी ने चौरासी वैष्णव की वार्ता के आधार पर संवत 1580 में सूरदास के वल्लभाचार्य का शिष्यत्व ग्रहण करने का समय माना है। कहने का तात्पर्य शुक्ल जी ने कहा कि चौरासी वैष्णव की वार्ता के आधार पे, जो चौरासी वैष्णव की वार्ता है गोकुलनाथ जी की, उनके आधार पर सन 1580 में, ठीक है, सूरदास के वल्लभाचार्य, सूरदास के जो हैं, सूरदास के वल्लभाचार्य के शिष्यत्व, मतलब वो सूरदास जी जो हैं वल्लभाचार्य के शिष्य शिष्य बने, ठीक है ना, उनके ग्रहण करने का समय बताया गया है। ये किन्होंने कहा है? शुक्ल जी ने। कब कहा? चौरासी वैष्णव की वार्ता के आधार पर बताया 1580 में कि वल्लभाचार्य के शिष्य बने कौन? सूरदास जी, ठीक है। सूरदास चंद्र सरोवर के समीप, सूरदास चंद्र सरोवर के समीप पारसोली गांव में रहते थे। अब सूरदास जी रहते कहाँ थे? सूरदास चंद्र सरोवर के समीप पारसोली गांव में रहते थे। सन पन, सन पंद्रह में उनका देवसान हो गया, मतलब मृत्यु हो गई, ठीक है। कब? पंद्रह सौ तिरासी, फिफ्टी एटी थ्री में। अब विट्ठल नाथ ने इनकी मृत्यु पे क्या कहा? पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, सो जाको कहूँ लेन होए सो लेऊं। मतलब इन्होंने ये पंक्ति इसके इनके लिए कही और ये महत्वपूर्ण पंक्ति है स्टूडेंट, इंपॉर्टेंट है कि विट्ठल नाथ जी ने सूरदास जी की मृत्यु पर क्या कहा। पुष्टि मार्ग को जा जहाज जाते, मतलब इस तरीके का एक महान नायक, एक महान कवि इस तरीके से पुष्टि मार्ग के जो महान कवि है वो जा रहे हैं, सो जाको कहूँ लेन होए सो लेओ, ठीक है। आगे देखिए साहित्य लहरी में, अब साहित्य लहरी का रचनाकाल सूर ने इस प्रकार व्यक्त किया। मुनि सुनी रसन के रेस लेख रस लेख, दस गोरी नंदन को लिखी सुबल संत पेख। इनके अनुसार आगे देखिए, आपसे ये नहीं पूछा जाएगा, आपसे ये पूछा जाएगा जो जिसपे मैंने अंडरलाइन करी हुई है। इनके अनुसार साहित्य लहरी संवत 1607 1550 ईस्वी में समाप्त हुई। इनके अनुसार साहित्य लहरी कब समाप्त हुई? तो इनके अनुसार साहित्य लहरी पंद्रह सोलह सौ सात, सोलह सौ सात पंद्रह सौ पचास में समाप्त हुई, साहित्य लहरी के अंत में, ठीक है ना। आगे देखिए, साहित्य लहरी के अंत में एक पद में सूरदास ने अपनी वंश परंपरा बताई है। साहित्य लहरी के अनुसार सूरदास ने अपनी वंश परंपरा को बताया है उनके अंत के एक पद में। उस पद के अनुसार सूर पृथ्वीराज रासो के कवि चंद्रबरदाई के वंशज ब्रह्म भट्ट थे। उनके अनुसार क्या है, सूर कौन थे? सूर पृथ्वीराज रासो, जो हमने आदिकाल में पढ़ी ना स्टूडेंट, सूर पृथ्वीराज रासो के, सूर पृथ्वीराज रासो के कवि चंद्रबरदाई, ठीक है, के वंशज ब्रह्म भट्ट थे। क्लियर? ये इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है स्टूडेंट, इसको ध्यान रखिएगा कि साहित्य लहरी के अंत में एक पद में सूरदास ने अपनी वंश परंपरा बताई है और इस, उस पद के अनुसार सूर पृथ्वीराज रासो के कवि चंद्रबरदाई के वंशज ब्रह्म भट्ट थे। क्लियर? चलिए आगे अब हम पढ़े सूर सागर, इनकी रचना सूर सागर। यह ग्रंथ सूरदास की अमर कृति का आधार है। ये क्या है? यह ग्रंथ सूरदास की अमर कृति सूरसागर जो ख्याति का, ठीक है, इनकी प्रसिद्धि का आधार है। कौन सा? सूरसागर। भागवत पुराण इनका उपजीव्य है। भागवत पुराण की क्या है? इनका उपजीव्य। भागवत पुराण श्रीमद् भागवत गीता के समान ही इसमें बारह स्कंद हैं। कितने स्कंद मतलब बारह अध्याय हैं। सूरसागर में कितने अध्याय हैं? तो बारह अध्याय हैं। क्लियर? सूरसागर सूरदास की एक फेमस ख्याति प्रसिद्धि की एक रचना थी और इसके अंतर्गत इन्होंने भागवत पुराण में जिस प्रकार श्रीमद् भागवत के समान ही बारह स्कंद हैं, भागवत पुराण के बारह स्कंद हैं, बारह अध्याय हैं, तो इसमें भी कितने हैं? बारह अध्याय हैं। ठीक है, आगे देखिए इसमें कुल पद अध्याय कितने हैं? बारह। ठीक है, और कुल पद कितने हैं? चार हजार नौ सौ छत्तीस पद हैं। पद कितने हैं इसमें? कुल चार हजार नौ सौ छत्तीस पद हैं। इसकी सौ से अधिक प्रतिलिपियां मिलती हैं। ठीक है, सौ से अधिक प्रतिलिपियां मिलती हैं जिनका काल संवत सोलह सौ पिचासी से लेकर उन्नीसवीं शताब्दी तक है। इनकी प्राचीनतम प्रतिलिपि नाथ द्वारा मेवाड़गढ़ में, मेवाड़ में सरस्वती भंडार में है। कहने का तात्पर्य यह है कि इसमें सौ से अधिक सौ से अधिक प्रतिलिपियां मिलती हैं सूरसागर की, और इनका जो इन, जिनका काल संवत था उन्नीसवीं शताब्दी। ठीक है, सोलह सौ पिचासी से लेकर जो प्रतियां मिलती हैं, सौ से अधिक प्रतियां मिलती हैं, उनका टाइम पीरियड क्या था कि सोलह सौ पिचासी से सोलह सौ पिचासी से लेकर उन्नीसवीं शताब्दी तक था। इनकी प्राचीनतम प्रतिलिपि नाथ द्वारा मेवाड़ के सरस्वती भंडार से है। क्लियर स्टूडेंट? ठीक है, आगे देखिए भ्रमर गीत। भ्रमर गीत सर्वप्रथम भागवत पुराण के दशम स्कंद के सैतालीसवें अध्याय के 12 से 21वें श्लोक में भ्रमर गीत का प्रसंग मिलता है। भ्रमर गीत सूरदास जी का। ठीक है, अब देखिए इसका प्रसंग कहाँ मिलता है? सबसे पहले सर्वप्रथम भागवत पुराण के दशम स्कंद में। कहाँ पर? सर्वप्रथम भागवत पुराण के दशम स्कंद के सैतालीसवें अध्याय में। इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, बहुत बार प्रश्न पूछा गया है कि सैतालीसवें अध्याय के बारह से बारह से इक्कीसवें श्लोक में भ्रमर गीत का प्रसंग मिलता है। बारह से इक्कीसवें श्लोक में भ्रमर गीत का प्रसंग मिलता है। भ्रमर को माध्यम बनाकर गोपियों को आत्माभिव्यक्ति के गीत क्या किया गया? भ्रमर को माध्यम बनाकर, एक भंवरे को माध्यम बनाकर गोपियों की आत्माभिव्यक्ति के गीत, ठीक है, गीत बताए गए। और हिंदी में भ्रमर गीत, भ्रमर गीत काव्य की परंपरा सूरदास से शुरू मानी जाती है। हिंदी में भ्रमर गीत की जो परंपरा है, देखिए हिंदी में भ्रमर गीत काव्य की परंपरा सूरदास से शुरू होती है। हिंदी में भ्रमर गीत काव्य की परंपरा किससे शुरू होती है? सूरदास जी से शुरू मानी जाती है। अब देखिए सूरदास ने तीन भ्रमर गीतों की रचना करी। सूरदास जी ने कितने भ्रमर गीतों की रचना करी? तो तीन, तीन भ्रमर गीतों की योजना है। ठीक है, सूरदास में तीन भ्रमर गीतों की योजना है। प्रथम, प्रथम भ्रमर गीत पद संख्या चार सौ अठहत्तर से चार हजार, सॉरी, चार हजार अठहत्तर से चार हजार सात सौ दस प्रमुख है।
आपको ये ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है कहाँ से कहाँ। प्रथम भ्रमर गीत, शेष दो भ्रमर गीत कथात्मक है, ठीक है। प्रथम भ्रमर गीत प्रमुख है ये चीज, और शेष दो भ्रमर गीत कथात्मक है। सूर के भ्रमर गीतों को वियोग श्रृंगार का शिखर कहा जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखिए। सूरदास के तीन भ्रमर गीतों की योजना है। सूरदास में तीन भ्रमर गीतों की योजना है। कितने भ्रमर गीतों की? तीन भ्रमर गीतों की, ठीक है। प्रथम भ्रमर गीत प्रमुख है और दो शेष जो भ्रमर गीत है वो कथात्मक है। सूरदास के भ्रमर गीतों को वियोग श्रृंगार का शिखर माना जाता है। क्या माना जाता है? वियोग जो श्रृंगार रस है उसका शिखर, उसका मुख्य माना जाता है भ्रमर गीत को सूर के, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, भ्रमर गीत को परम विरह शक्ति का गहरा समावेश माना गया है। मतलब भ्रमर गीत के अंतर्गत परम, परम विरह, परम विरह, विरह को, दुख को, वियोग को बताया गया है, उसका, उसकी आसक्ति को बहुत गहराई से बताया गया है। नेक्स्ट है, प्रेमासक्ति में विरह की स्वीकृति अष्टछाप से प्रारंभ होती है। प्रेमासक्ति मतलब प्रेम की आसक्ति के रूप में विरह की स्वीकृति अष्टछाप से प्रारंभ होती है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि अष्टछाप से ये प्रारंभ होती है प्रेमासक्ति की विरह स्वीकृति, मतलब दुख किस प्रकार से वियोग श्रृंगार अपना बढ़ चढ़ के एक परिष्कृत रूप में आया, तो ये था अष्टछाप से प्रारंभ होता है। फिर नेक्स्ट है, परमानंद दास व कुंभन दास ने भी इस विषय पर पद लिखे, और परमानंद दास और कुंभन दास ने भी इस भ्रमर गीत से संबंधित कुछ पद लिखे, विषय पर अलग से लिखे, ठीक है, और विरह जिसमें दिखाया गया। आगे देखिए सूर के विषय में, अब सूरदास के विषय में कुछ विद्वानों ने अपने अपने कथन कहे, ठीक है, लिखिए, सुनिए। सूरदास की कविता में हम विश्वव्यापी राग सुनते हैं। क्या सुनते हैं? संपूर्ण विश्व का राग, दुख, दर्द, ये सब सुनते हैं। वह राग मनुष्य के हृदय का सूक्ष्म उद्गार है, मनुष्य का प्रेम है, जो विरह के रूप में भी है, वियोग के रूप में भी है, राग के रूप में भी है। ये किसने कहा है? डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने। डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने कहा कि सूरदास की कविताएं सिर्फ आम कविताएं नहीं है, वो विश्वव्यापी राग है, मतलब पूरे संपूर्ण विश्व को लेकर के है। वह राग मनुष्य के हृदय, मनुष्य के दिल का सूक्ष्म उद्गार है, ठीक है, एक छुपा हुआ दर्द है जो स्पष्ट रूप से दिखता है। भ्रमर गीत सूर साहित्य का मुकुटमणि है। भ्रमर गीत क्या है? सूर साहित्य का, सूरदास के साहित्य का मुकुटमणि है, ताज है। यदि वात्सल्य और श्रृंगार के पदों को निकाल भी दिया जाए ना, यदि वात्सल्य मतलब एक माँ के प्रति अपने बच्चे का प्यार, एक श्रृंगार रस, ये सब दोनों रसों को निकाल भी दिया जाए तो हिंदी साहित्य में सूर का नाम अमर, तो हिंदी साहित्य में सूर का नाम अमर रखने के लिए भ्रमर गीत ही काफी है, ठीक है ना। सूर साहित्य में से कहने का तात्पर्य है, अगर वात्सल्य और श्रृंगार रस को निकाल भी दिया जाए भ्रमर गीत में से, तो भी हिंदी साहित्य में सूर का नाम अमर है। क्यों? क्योंकि भ्रमर गीत ही काफी है। इसीलिए आज तक हम सूरदास जी की रचनाओं को बहुत ही अच्छे तरीके से एमए के सिलेबस में, बीए के सिलेबस में रखी जाती है। और ये इन्होंने कोटेशन का आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़े हम। वात्सल्य व श्रृंगार के क्षेत्रों का जितना अधिक उद्घाटन सूर ने अपनी बंद आंखों से किया, देखिए, सूरदास जी ने अपनी बंद आँखों से वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र को जितना अच्छी तरीके से प्रदर्शित किया, दिखाया अपनी रचनाओं में, उतना किसी और ने नहीं। इन क्षेत्रों में, क्षेत्रों के वो कोना कोना झाँक आए। आँखें न होने के बावजूद भी उन्होंने इन दोनों रसों को बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी रचनाओं में स्पष्ट किया। ये भी कहा है कोटेशन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। इंपॉर्टेंट कोटेशन है स्टूडेंट्स, ट्रिक वाइज आप जिनमें अंडरलाइन है वही पॉइंट्स याद करके समझिएगा, ठीक है। किसी भी लिटरेचर रटने वाली चीज नहीं है, लिटरेचर को 8 से 10 बार पढ़िए, खुद ब खुद बहुत आसानी से समझ में आएगा और ट्रिप्स पे आपको चीजें याद भी होंगी, ठीक है। और कुछ फैक्ट्स है जिनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, सूरदास की रचना में संस्कृत की कोमल कांत पदावली और अनुप्रासों की वह छटा नहीं जो तुलसी की रचना में दिखाई देती है, ठीक है। तुलसी की रचना में क्या दिखाई देती है? अनुप्रासों की छटा। और इन्होंने ये कहा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कि सूरदास की रचना में संस्कृत की कोमल कांत पदावली व अनुप्रासों की वह छटा नहीं है। अनुप्रास इतनी जगह पर नहीं आया है, कोमल कांत संस्कृत इतनी नहीं, संस्कृत की कोमल कांत पदावली सरलता नहीं है जो तुलसी की रचना में दिखी। लेकिन सूरदास ने वात्सल्य और श्रृंगार के आधार पर अपनी रचना को बहुत ही विश्वव्यापी कर दिया, ठीक है। चलिए आगे देखें, आगे देखिए परमानंद दास। अब हम इन्हें किनको पढ़ेंगे? परमानंद दास जी को पढ़ेंगे। किसको? परमानंद। अब इनकी रचनाएँ क्या है? परमानंद सागर, ध्रुव चरित्र और दान लीला। परमानंद दास की रचना, इनकी रचनाओं को ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण है। इनकी रचनाएँ हैं परमानंद सागर, ध्रुव चरित्र और दान लीला। अब देखिए परमानंद दास जी के बारे में, इन्होंने वल्लभाचार्य से इन्होंने अरेल प्रयाग में दीक्षा ली। इन्होंने कहाँ से दीक्षा ली? तो अरेल प्रयाग में। और किन से दीक्षा ली? वल्लभाचार्य जी से, ठीक है। इन्होंने सुर सागर की भांति भागवत की कथा का वर्णन नहीं किया। इन्होंने सुर सागर की भांति भागवत कथा का वर्णन नहीं किया। कृष्ण के मथुरा गमन से भंवरगीत तक के प्रसंग का मुख्यतः वर्णन किया। इन्होंने क्या करा कि इन्होंने भागवत की कथा का वर्णन नहीं किया, इन्होंने कृष्ण के मधुरा मथुरा गमन, जब कृष्ण जी मथुरा जा रहे थे उनके आ, आ, मथुरा गमन में ब्रह्म भंवर गीत, अब ध्यान रखिएगा परमानंद दास ने क्या करा, भंवर गीत तक के प्रसंग का मुख्यतः वर्णन किया है। आगे देखिए, कृष्ण के ईश्वरीय पक्ष का वर्णन न कर कर केवल माधुर्य पक्ष की लीलाओं का ज्ञान किया है, ठीक है। अब देखिए इन्होंने क्या किया कि कृष्ण के ईश्वरीय पक्ष का वर्णन न कर केवल माधुर्य पक्ष की लीलाओं का गान, ज्ञान किया, गान किया, ठीक है। ईश्वरीय पक्ष का वर्णन कहने मतलब ईश्वर के बारे में उनका कृष्ण के ईश्वरीय पक्ष का नहीं किया, उनके माधुर्य लीलाएँ जो वो लीलाएँ करते थे, रास लीला, बाल लीला, इनका वर्णन किया। इनके सर्वाधिक पद बाल लीला विषय कर है कि वो बचपन में किस प्रकार से अपनी माँ से क्रीड़ा बगीचे में क्रीड़ा करते थे, ठीक है, गोपियों से रास लीला करते थे, इनका इन बाल लीला करते थे, किस प्रकार उनके गाँव में उनको पस, आसपास बाल लीला करके सबको मन मोह लेते थे, तो उनका विषय कर इन्होंने सर्वाधिक वर्णन किया है। सूर के सूर के बाद वात्सल्य का सर्वश्रेष्ठ वर्णन इन्होंने ही किया। सूर के बाद वात्सल्य रस का सबसे बेहतरीन वर्णन इन्होंने ही किया, किन्होंने? परमानंद दास जी ने, ठीक है।
आगे देखिए, परमानंद के एक पद को सुनकर वल्लभाचार्य कई दिनों तक मूर्छित रहे, ठीक है। वल्लभाचार्य ने इतना खो गए उनके निबंध, उनके पद में। आगे देखिए कृष्णदास, कृष्णदास जी आ, इनकी रचना जुगलमान चरित्र है, ठीक है। इनकी रचना क्या है? जुगलमान चरित्र है। कृष्णदास शूद्र जाति कुनबी से थे, वे मूलतः गुजराती थे, ये ध्यान रखिए, शूद्र जाति से थे और वे मूलतः पंजाब गुजराती थे। वल्लभ वल्लभ दिग्विजय के अनुसार सन 1510 में वल्लभाचार्य ने कृष्णदास को दीक्षा दी, ठीक है। 1510 में वल्लभाचार्य ने कृष्णदास को शिक्षा दी थी, किसके अनुसार? वल्लभ दिग्विजय के अनुसार, ठीक है। इनका इतना ही आता है, ज्यादा मेन फैक्ट्स। आगे देखिए गोविंद स्वामी, गोविंद स्वामी महानवन में रहते थे। कहाँ रहते थे? महावन में रहते थे, सॉरी, गोविंद स्वामी महावन में रहते थे। सन 1535 ईस्वी में विट्ठल नाथ ने इन्हें पुष्टि मार्ग की दीक्षा दी। क्या था? गोविंद स्वामी महावन में रहते थे। कहाँ रहते थे? महावन में। और 1535 में, 1535 में विट्ठल नाथ ने इन्हें पुष्टि मार्ग की दीक्षा दी। कौन सी दीक्षा दी? पुष्टि मार्ग की। किन्होंने दी? विट्ठल नाथ ने गोविंद स्वामी को, ठीक है। इनके बाद ये गोवर्धन चले गए। कहाँ चले गए? गोवर्धन चले गए। जहां ये रहते थे वह स्थान गोविंद स्वामी की कदम खंडी के नाम से प्रसिद्ध है। प्रश्न बन सकता है कि, एक मिनट, प्रश्न ये बन सकता है कि जो ये गोविंद स्वामी जी हैं, जो जहां कहाँ रहते थे, ठीक है, और उस स्थान को किस नाम से प्रसिद्ध हो गई, तो वो किस नाम से प्रसिद्ध हुई? गोविंद स्वामी कदम खंडी के नाम से, ठीक है। इनकी ब्रज के प्रति गहरी आस्था थी, ये ब्रज से बहुत प्रेम करते थे। कौन? गोविंद स्वामी, ठीक है। किंवदंती के अनुसार तानसेन गोविंद स्वामी के पद गायन की शिक्षा लेते थे। तानसेन गोविंद स्वामी से क्या करते थे? पद, पद, पद गायन की शिक्षा लेते थे। तो प्रश्न ये भी हो सकता है, किंवदंती लोगों के अनुसार, सुने हुए के अनुसार ये है कि गोविंद स्वामी से पद गायन की शिक्षा कौन लेते थे? तो तानसेन लेते थे। महत्वपूर्ण है स्टूडेंट। स्टूडेंट जब आप क्लास पूरी देखेंगे ना तो आपको पूरे कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे कि वास्तव में कृष्ण शाखा कितना वृहद टॉपिक है पढ़ने के लिए और कहाँ कहाँ से प्रश्न आ सकते हैं। तो वीडियो पूरी पढ़, सुनते हुए चलिए, ठीक है, समझते हुए चलिए, ध्यान से पढ़िए। आगे देखिए शित स्वामी, शित स्वामी की रचनावली, रचना है पदावली। शित स्वामी दीक्षा लेने के बाद गोवर्धन के निकट पंचुरी में तम, तमाल वृक्ष की छाया में रहते थे, ठीक है। ये बीरबल के पुरोहित थे। इतना ज्यादा शित स्वामी के लिए नहीं आता, तो शित स्वामी की आप रचना ध्यान रखिए, पदावली, ठीक है। आगे देखिए चतुर्भुज, इनकी रचना है दान लीला। चतुर्भुज दास की रचना क्या है? दा, दान लीला। चतुर्भुज अष्टछाप के कवि कुंभन दास के सबसे छोटे पुत्र थे। जो चतुर्भुज दास थे वो कौन थे? अष्टछाप के कवि, अष्टछाप के कवि कुंभन दास के सबसे छोटे पुत्र थे। कौन? चतुर्भुज दास। क्लियर? चले आगे। आगे देखिए नंददास। नंददास सूरदास के बाद नंददास अष्टछाप के प्रमुख कवि थे। नंददास सूरदास के बाद सबसे प्रमुख कवि थे नंददास अष्टछाप के, ठीक है। इनका भंवर गीत, उनका कौन था? सूरदास का भ्रमर गीत, ठीक है, और इनका भंवर गीत, भंवर गीत उच्च कोटि की रचना है। इस चीज को ध्यान रखिएगा कि नंददास की भंवर गीत है और सूरदास की भ्रमर गीत। यह प्रबंधात्मक है तथा इसमें लोक की अपेक्षा शास्त्र का रंग अधिक दिखता है। ये प्रबंधात्मक है, इसमें लोग आम लोक चाल के की अपेक्षा शास्त्र का रंग अधिक दिखता है, ठीक है, मतलब छंद अलंकार इनका प्रयोग ज्यादा दिखता है। इनके यश का आधार रसा पंचाध्यायी है। किनका? नंददास जी का। देखिए अपन अभी नंददास जी पढ़ रहे हैं ना, नंददास जी की जो रचना है रास पंचाध्यायी, इनके यश का आधार है, इनकी कीर्ति का आधार है। यह रोला छंद में है। यह श्रीमद् भागवत जी की तरह पांच अध्यायों में विभक्त है। कौन सी? रास पंचाध्यायी, पंच से आपको समझ में आ रहा है, श्रीमद् भागवत की तरह पांच अध्यायों में विभक्त है। बच्चन सिंह ने, देखिए बच्चन सिंह ने स, ने इसे भागवत का स्वच्छंद पदानुवाद कहा। बच्चन सिंह ने क्या कहा? भागवत का स्वच्छंद पदानुवाद। तो प्रश्न आ सकता है कि बच्चन सिंह ने भागवत का स्वच्छंद पदानुवाद किसे कहा? श्री रास पंचाध्यायी को। और किनकी है ये? नंददास जी की। इसमें रास लीला का वर्णन है जिसमें आध्यात्मिकता का रंग है। किसमें? किसमें? रास पंचाध्यायी में। और ये श्रीमद् भागवत की तरह ही पांच अध्यायों में विभक्त है। आगे देखिए, अपने सुंदर व उपयुक्त शब्द चयन के कारण इन्हें जड़िया कहा जाता था। नंददास जी को क्या कहा जाता था? जड़िया। क्यों? क्योंकि ये बहुत अच्छे सेलेक्टेड शब्दों को लेते थे और सुंदर शब्दों को लेते थे। और कवि गड़िया नंददास जड़िया। और तो कवि क्या है, गढ़ते हैं, लेकिन नंददास हीरो की तरह शब्दों को जड़ते हैं, ठीक है, ये इनके लिए पंक्ति कही जाती है। ये अष्टछाप के सर्वाधिक काव्य शास्त्री कवि थे। अष्टछाप के सर्वाधिक काव्य शास्त्री मतलब इन्होंने छंद, अलंकार इन सबको स्वतः ही इनके श्रेणी में, इनकी रचनाओं में आ गया, तो सर्वाधिक काव्य शास्त्री कवि रहे, ठीक है, और इन्होंने बहुत अच्छी रचनाएं इन आधार पे करी। तो अब देखिए सूरदास जी का भ्रमर गीत था और भंवर गीत किसका है? नंददास जी का। तो सूरदास का भ्रमर गीत, नंददास के भंवर गीत की तुलना, इसमें लोक की प्रधानता थी, इसमें शास्त्र की प्रमुखता थी। गोपी उद्धव संवाद, भ्रमर गीत में देखिए, भ्रमर गीत में गोपी उद्धव संवाद की स्थितियां कम है और भंवर गीत में गोपी उद्धव शास्त्रार्थ कथोपकथन के रूप में, शास्त्रार्थ के रूप में कथोपकथन है गोपी और उद्धव का, ठीक है। फिर इसमें देखिए भ्रमर गीत में सह, सरल व सहज गोपियां हैं, बाजा भाषा इनकी ठेठ ब्रज है और काव्य रूप मुक्तक है, लेकिन यहाँ पे काव्य रूप प्रबंध है नंददास जी का, नंददास जी का जो भंवर गीत है, और भाषा संस्कृत निष्ठ ब्रज है और गोपियां पांडित्य से परिपूर्ण है, ज्ञान से परिपूर्ण है, सहज नहीं है, ठीक है। ये अंतर आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अष्टछाप में सूरदास के पीछे इन्हीं का नाम लेना पड़ता है। इनकी रचना बड़ी सरस और मधुर है। ये किसने कहा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल में, शुक्ल जी ने, और ये नेट जुलाई 2016 में प्रश्न आ भी चुका है, ठीक है। अष्टछाप में सूरदास के पीछे इन्हीं का नाम लेना पड़ता है। कहने का मतलब ये इतने महत्वपूर्ण कवि हैं नंददास जी, इनकी सबसे बड़ी, इनकी रचना सबसे ब, सबसे बड़ी सरस और मधुर है, ठीक है। आगे देखिए, अब हम पढ़ेंगे जो संप्रदाय।
सबसे पहला हम पढ़ेंगे सखी संप्रदाय, जिसे हरिदासी संप्रदाय भी कहते हैं, क्योंकि इनके प्रवर्तक स्वामी हरिदास हैं। इनके प्रवर्तक कौन है? स्वामी हरिदास। इतने, इसे लंबे समय तक निम्बार्क संप्रदाय की शाखा के रूप में स्वीकार किया गया। इस संप्रदाय का एक नाम टट्टी संप्रदाय या टाटी संप्रदाय भी मिलता है, ठीक है। इनका समझ में आया। सखी संप्रदाय, जिसे हरिदासी संप्रदाय कहा जाता है, क्योंकि इनके प्रवर्तक जो हैं वो हरिदास हैं और इनको कई लंबे टाइम तक निम्बार्क संप्रदाय कहा जाता था कि शाखा के रूप में स्वीकार करते थे। इनका अन्य नाम टटी संप्रदाय या टाटी संप्रदाय भी है। आगे देखिए, हरिदास का परिचय किशोरदास कृत निजमत सिद्धांत से प्राप्त होता है। हरिदास का परिचय किशोरदास की कृति, जो किशोरदास की कृति है, निजमत सिद्धांत से प्राप्त होता है। हमें पता पड़ता है कि हरिदास कहाँ से हैं। हरिदास का जो परिचय हमें प्राप्त होता है वो किशोरदास जी के द्वारा रचित निजमत सिद्धांत से प्राप्त होता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट देखिए, सखी संप्रदाय की शिष्य परंपरा में बिहारिन दास, नागरी दास, सरस दास आदि ने इसे किसी पूर्ववर्ती संप्रदाय से न जोड़कर हरिदास से जोड़ा। कहने का तात्पर्य है इसकी सखी संप्रदाय में शिष्य परंपरा कैसी थी? बिहारिन दास, नागरी दास, सरस दास, बिहारिन दास, नागरी दास, सरस दास, ठीक है, आदि इनसे किसी पूर्ववर्ती संप्रदाय से न जोड़कर इन्हें हरिदासी से जोड़ा गया है। आगे देखिए, सखी संप्रदाय का जो प्रेम था, सखी संप्रदाय का उपास्य प्रेम तत्व था। प्रेम के आधार पर इनकी उपास्य उपासना की गई। बाकी इसमें इंपॉर्टेंट इतना नहीं है कि आप इसको डीप में इतना पढ़िए, ठीक है। स्वामी हरिदास के निकुंज बिहारी कृष्ण द्वापर के अवतार रूप नहीं है, न ही राधा के वृष भानु कुमारी है, ठीक है। कहने का तात्पर्य यह है कि स्वामी हरिदास के निकुंज बिहारी जो हैं कृष्ण द्वापर के अवतार रूप नहीं है, न ही राधा वृष भानु कुमारी है, ठीक है। उनकी लीला ब्रज, गाय, गोपी, ग्वाल आदि से संबंध नहीं है। उनके निरंकुश बिहारी में प्रेम लीला सदा एक रस व अखंड है। जो उनके कृष्ण है निकुंज बिहारी, निकुंज बिहारी की प्रेम लीला एक रस है, एक अखंड है, जिसको खत्म नहीं कर जा सकता, खंड नहीं कर सकता। वही सृष्टि की रचना है, प्रभुता है, दुष्ट दलन है, राक्षस विध्वंस है, ठीक है, आदि से आदि से दूर रहते हैं। उनके जो देखो, उनके निकुंज निकुंज बिहारी की प्रेम लीला सदा एक रस व अखंड है। वे सृष्टि रचना, प्रभुता, दुष्ट दलन व राक्षस विध्वंस आदि से दूर रहते हैं। किनके? इनके जो निकुंज बिहारी श्री कृष्ण जी हैं, ठीक है, स्वामी हरिदास जी के, जो हरिदास संप्रदाय अपन पढ़ रहे हैं, सखी संप्रदाय, ठीक है। राधा कृष्ण के निकुंज केली की सखी भाव की उपासना की जाती है। कौन सी इस ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट कि राधा कृष्ण के निकुंज केली की सखी भाव, दोस्ती की, ठीक है, सखी भाव की उपासना की जाती है। इस संप्रदाय के भक्त कवि कुंज द्वार पर खड़े होकर राधा कृष्ण केली का दर्शन करते हैं। जो इनके जो भक्त हैं वो कुंज द्वार पर, कुंज द्वार, द्वार पर खड़े होकर, उस द्वार का नाम कुंज द्वार पर खड़े होकर राधा कृष्ण केली का दर्शन करते हैं।
आगे देखिए जो है महत्वपूर्ण है गौड़ीय व चैतन्य संप्रदाय, इनके प्रवर्तक है चैतन्य महाप्रभु प्रभु, ठीक है, चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ तीस तक। गौड़ीय जिन्हें चैतन्य संप्रदाय कहा जाता है, इनके प्रवर्तक कौन है? चैतन्य महाप्रभु। कौन है इनके प्रवर्तक? चैतन्य महाप्रभु। इनके बचपन का नाम विशंभर, निमाई, गौरांग व गौर है। इनके बचपन का नाम क्या है? विशंभर, निमाई व गौर, गौरांग है। 1510 में 24 वर्ष की आयु में इन्होंने संन्यास संन्यास की दीक्षा ग्रहण करी। कितनी कितनी सी आयु में? 24 वर्ष की आयु में 1510 में 24 वर्ष की आयु में इन्होंने क्या करा? संन्यास की दीक्षा ग्रहण करी। दीक्षा गुरु केशव भारती रहे। दीक्षा गुरु कौन थे इनके? केशव भारती ने इनका नाम बदलकर, जो दीक्षा इन्होंने प्राप्त करी केशव भारती से, इन्होंने इनका नाम बदलकर बदलकर केशव कृष्ण चैतन्य रखा। इन, ठीक है, इनका नाम क्या रखा? कृष्ण चैतन्य। ठीक है, इनका भक्ति मार्ग कठोर त्याग व वैराग्य का हठ योगी मार्ग नहीं था। इनका कठोर तप नहीं था, वैराग्य का हठ योगी नहीं था। इनकी भक्ति भावना के केंद्र में प्रेम, ममता व भावुकता थी। किनकी? चैतन्य महाप्रभु की। चैतन्य मत है, चैतन्य मत का दार्शनिक सिद्धांत अचिंतन अचिंतनीय भेदाभेद है। ठीक है, क्या है? अचिंतनीय भेदाभेद। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट स्टूडेंट राधा वल्लभ संप्रदाय। ठीक है, राधा वल्लभ संप्रदाय, इसका प्रवर्तन सन पंद्रह सौ चौंतीस है। इसका इसका सन कब है? पंद्रह सौ चौंतीस और प्रवर्तक है आचार्य हित हरिवंश गोस्वामी ने वृंदावन में किया। राधा वल्लभ संप्रदाय का स्थापना कहाँ पर की गई? राधा वल्लभ संप्रदाय का जो प्रवर्तन करने वाले थे पंद्रह में आचार्य हित हरिवंश गोस्वामी ने वृंदावन में किया। कुछ विद्वान इन्हें ब्रह्म संप्रदाय या माधव संप्रदाय के नाम से भी जानते हैं। कुछ इन्हें किन के नाम से? ब्रह्म संप्रदाय या माधव संप्रदाय। इसमें कृष्ण का नहीं, राधा का स्थान प्रमुख है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि राधा वल्लभ संप्रदाय, राधा से ही नाम पता पड़ रहा है आपको कि इसमें कृष्ण का नहीं, राधा का स्थान प्रमुख है। ठीक है, इसमें से जो भी मैंने स्टूडेंट्स अंडरलाइन कर रखी है ना, वो चीजें इंपॉर्टेंट है, वही आपको कवर करते हुए चलना है। आगे देखिए, नित्य विहार के चार विधायक तत्व हैं। हित हरिवंश के अनुसार नित्य विहार के चार विधायक तत्व हैं, एक कृष्ण, राधा, सहचरी और वृंदावन। ठीक है, सहचरी जो इनके साथ में सखी के रूप में। ठीक है, कृष्ण, राधा, सहचरी और वृंदावन। राधा एवं कृष्ण नित्य विहारी है। राधा और कृष्ण क्या है? नित्य बिहारी है। वह जीवात्मा सखी भाव से उनके दर्शन के परम सुख पाती है और जो जीव की आत्मा है वो इनके सखी भाव से फ्रेंड बनकर के, मित्र बनकर के उनके दर्शन में परम सुख पाती है। ठीक है, नित्य विहार के चार विधायक तत्व हैं। किनके अनुसार? हित हरिवंश के। अभी हम कौन सा वंश संप्रदाय पढ़ रहे हैं? हित हरि, हाँ, हित हरिवंश, हित हरिवंश संप्रदाय भी कहा जाता है। ठीक है, ब्रह्म संप्रदाय, माधव संप्रदाय, राधा वल्लभ संप्रदाय के अनुसार जो राधा वल्लभ संप्रदाय है आचार्य हित हरिवंश गोस्वामी के द्वारा दिया हुआ, ठीक है, इसमें इसके अंतर्गत इन्होंने कहा है कि नित्य विहार के चार विधायक तत्व हैं, कृष्ण, राधा और सहचरी वृंदावन। इसमें राधा कृष्ण नित्य बिहारी हैं और जीवात्मा मित्र के रूप में इनके दर्शन को परम सुख पाती है। ठीक है, इस संप्रदाय में नित्य मिलन, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखिए, अब देखिए प्रमुख कवि हित हरिवंश।
देखिए, हित हरिवंश का विवाह रुक्मणी देवी से हुआ था। हित हरिवंश की जो रचनाएं हैं वो है यमुना स्टक, हित चौरासी, सर सुधा निधि। कौन कौन सी रचनाएं हैं, एक मिनट में इसको थोड़ा मैं बड़ा कर देती हूँ। देखिए, हित हरिवंश, इनकी रचना यमुनाष्टक है, हित चौरासी, सर सुधा निधि, ठीक है, इनकी रचनाएं हैं। हित हरिवंश 1502 से पंद्रह इनका विवाह रुक्मणी देवी से हुआ। 1533 में ये वृंदावन गए, गुरु रूप श्री राधा जी को स्वीकार करा। इन्होंने किसको स्वीकार किया? श्री राधा जी को। और फिर इसके बाद देखिए, हरिराम व्यास जी ने इनकी मृत्यु पर बहुत विहल करने वाले पद लिखे। किन्होंने? हरिराम व्यास जी ने। बड़ो अभाग्य अनन्य सभा को उठी गयो ठाठ सिराग, इनके लिए लिखा। किनके लिए? हित हरिवंश जी के लिए लिखा हरिराम व्यास जी ने। हरिराम व्यास जी ने हित हरिवंश जी के लिए इनकी मृत्यु पर जो पद लिखा वो था बड़ो अभाग्य अनन्य सभा को, ठीक है, उठी गयो ठाठ सिराग। कौन चले गए? हित हरिवंश जी इस सभा में से, इस अनन्य सभा में से चले गए, ये बड़ा अभाग्य है इनके द्वारा। अब देखिए, इनके द्वारा ब्रज भाषा के प्रचार प्रसार में बहुत सहायता मिली। उनकी रचना, अपनी रचना की मधुरता के कारण ये कृष्ण या वंशी के अवतार कहे गए। हित चौरासी पर प्रेमदास व लोकनाथ कवि ने टीका लिखी है। हित चौरासी पर किसने टीका लिखी है? प्रेमदास जी ने व लोकनाथ कवि ने, ठीक है। हित चौरासी पर प्रेमदास व लोकनाथ कवि ने टीका लिखी। वृंदावन में इनकी स्तुति व वंदना में हित जी की सहस्त्रा नामावली व चतुर्भुज दास के हितजू को हितजू को मंगल लिखा है। अब देखिए, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि वृंदावन में इनकी स्तुति व वंदना में, वृंदावन में इनकी स्तुति, इनको याद करने के लिए और पूजा के रूप में, वंदना के रूप में हित जी सहस्त्रा नामावली, क्या? हित जी सहस्त्रा नामावली व चतुर्भुज ने हितजू को मंगल लिखा। चतुर्भुज दास ने क्या लिखा? हितजू, हितजू को मंगल, ठीक है, हित हरिवंश को समर्पित है ये। और वृंदावन में कौन सी लिखी गई? हित जी शस्त्र नामावली, हित हरिवंश जी के लिए। और हित चौरासी पर प्रेमदास व लोकनाथ कवि ने टीकाएं लिखी। हित परमानंद जी व ब्रज जीवन दास ने इनकी जन्म बधाइयां लिखी हैं। आगे देखिए, हित परमानंद जी ने, हित परमानंद जी ने व ब्रज जीवन दास ने इनकी जन्म पर क्या लिखी है? बधाइयां लिखी है। हित परमानंद जी ने व ब्रज जीवन दास जी ने इनकी जन्म पर क्या लिखी है? जन्म बधाइयां लिखी है। क्या लिखी है? जन्म की बधाइयां लिखी है। आगे देखिए स्टूडेंट, हरिराम व्यास, इनके बारे में ज्यादा नहीं आता, फिर भी अपन एक बार देख लें, ठीक है। बस ये ओरछा नृप मधुकर शाह के राजगुरु हैं। हरिराम वैष्णवीय भक्तों के विशाख सखी के अवतार के रूप में जाना जाता है, जाने जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट है कि ये किस रूप में जाने जाते हैं? विशाख सखी के अवतार के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। वैष्णव भक्तों में विशाख सखी के नाम से जाने जाते हैं अवतार के रूप में। आगे देखिए चतुर्भुज दास, चतुर्भुज दास द्वादश यश भक्ति प्रताप यश रचना, इनकी रचना क्या है चतुर्भुज दास जी की?
चतुर्भुज दास जी की रचना है द्वादश यश। कौन सी रचना है? द्वादश यश और भक्ति प्रताप यश। ठीक है, चतुर्भुज दास अष्टछाप के कवि चतुर्भुज दास से भिन्न है। अब ये जो चतुर्भुज दास हैं या अष्टछाप के जो कवि हैं ना चतुर्भुज दास, उनसे अलग हैं। मिश्र बंधु रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा इन्हें एक ही मानते हैं। जो मिश्र बंधु हैं, डॉक्टर रामकुमार वर्मा हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, वो तो कहते हैं कि नहीं ये अष्टछाप के कवि हैं, एक ही व्यक्ति है। इन, इस भ्रम का निवारण दीन दयालु गुप्त ने किया था, लेकिन इस भ्रम को इनका निवारण किन्होंने किया था? दीन दयालु गुप्त ने किया था। मिश्र बंधु शुक्ल जी और रामकुमार वर्मा जी तो इनको एक ही मानते हैं, जो अष्टछाप के कवि हैं चतुर्भुज दास वो ही हैं, लेकिन दीनदयाल गुप्त ने इनको अलग बताया, इस भ्रम का निवारण किया, ठीक है, इनको निवारण किया। और इनकी रचना ध्यान रखिए, द्वादश यश भक्ति प्रताप रस इनकी रचना है, ठीक है। फिर देखिए ध्रुवदास, ध्रुवदास इनकी रचना को, ये एक मिनट, अब देखिए हम क्या पढ़ रहे हैं, ध्रुवदास। ध्रुवदास में देखिए ध्रुवदास हित हरिवंश के शिष्य थे, इन्हों, इनके बयालीस ग्रंथ माने जाते हैं कि इनके ध्रुवदास के बयालीस ग्रंथ माने जाते हैं। इन्होंने राधा वल्लभ संप्रदाय का सबसे व्यापक वर्णन किया। इन्होंने किन्होंने ध्रुवदास जी ने, ध्रुवदास जी ने क्या किया, राधा वल्लभ संप्रदाय का सबसे व्यापक वर्णन किया। ध्रुवदास हित हरिवंश के शिष्य हैं, क्लियर। ध्रुवदास किसके शिष्य हैं? हित हरिवंश के। और इनके कितने ग्रंथ हैं? बयालीस ग्रंथ हैं, ठीक है। इन्होंने राधा वल्लभ संप्रदाय का सबसे बहुत व्यापक मतलब वर्णन किया। और देखो इन्होंने वचनिका गद्य वार्ता का प्रयोग किया। जटिल व दुर्बोध्य तत्वों को समझने के लिए इन्होंने वचनिका गद्य वार्ता, गद्य के रूप में, अभी हम जो पढ़ रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, गद्य वार्ता ही तो कर रहे हैं समझते हुए, ठीक है। इन्होंने वचनिका का प्रयोग किया। आगे देखिए किसका, वचनिका गद्य वार्ता का। अब देखिए शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास में सैंतीस व मिश्र बंधुओं ने बयालीस ग्रंथों के अलावा बानी नामक स्वतंत्र ग्रंथ का उल्लेख किया है। अब शुक्ल जी ने क्या करा, हिंदी साहित्य का इतिहास जो उनकी पुस्तक है उसमें सैंतीस व मिश्र बंधुओं ने बयालीस ग्रंथों के अलावा बानी नामक स्वतंत्र ग्रंथ का उल्लेख किया है। जो उन्होंने ध्रुवदास जी के बयालीस ग्रंथ माने हैं, उसी के अनुसार बताया गया है कि शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य के इतिहास में सैंतीस व मिश्र बंधुओं ने बयालीस ग्रंथों के अलावा बानी नामक, एक बानी नामक स्वतंत्र ग्रंथ का उल्लेख किया है। आगे देखिए संप्रदाय निरपेक्ष कवि मीराबाई। कृष्ण काव्य थोड़ा बहुत लंबा पड़ जाता है, ठीक है ना, इसको पढ़ना तो अपन को है ही सही और पढ़ना पड़ेगा भी, ठीक है ना। इसीलिए मैं आपके लिए एकदम वर्णात्मक तरीके से, डिस्क्रिप्टिव तरीके से पढ़ा रही हूँ, क्योंकि कॉन्सेप्ट अपन के बेटा डिस्क्रिप्टिव ही होंगे। हम शॉर्ट फॉर्म में इन टॉपिक्स को कवर नहीं कर सकते। पहले हम डिस्क्रिप्टिव पढ़ेंगे, फिर इनको शॉर्ट में शॉर्ट नोट्स के अनुसार लाएंगे। बहुत मज़े से क्लासेस को कवर करेंगे बहुत अच्छे तरीके से, क्योंकि शुभा मैम आपको बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाना चाहती है, ठीक है, निस्वार्थ भाव से।
चलिए आगे देखिए, संप्रदाय निरपेक्ष कवि, आगे मीराबाई। मीराबाई को हम कृष्ण काव्य में ना पढ़ें ये हो ही नहीं सकता। इनके विषय में प्रमाणिक जानकारी का अभाव है। इनका जन्म सन 1504 ईस्वी में हुआ, मृत्यु पंद्रह सौ फिफ्टी पंद्रह सौ अट्ठावन में से लेकर पंद्रह के बीच स्थिर किया गया है। इनका जन्म मेड़ता के निकट कुर्की नामक गाँव में हुआ, ठीक है, नागौर में। आगे देखिए, ये मेड़तिया के राठौर रतन सिंह की पुत्री हैं, राव दूदा की। हेलो फ्रेंड्स, कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम हो रही है, इस वजह से मेरा कैमरा शो नहीं हो रहा। तो चलिए हम इसको मीराबाई से हम थोड़ा ऐसे स्टार्ट करते हैं, आप इसको समझते हुए चलिए, ठीक है। कोई बात नहीं अगर मेरा कैमरा शो नहीं हो पा रहा। चलिए हम मेन तो हमारा इसको इस टॉपिक को कवर करना और समझना ज़्यादा ज़रूरी है। तो संप्रदाय निरपेक्ष कवि के अंतर्गत सबसे पहले हम मीराबाई को पढ़ेंगे। इनके विषय में प्रमाणिक जानकारी का अभाव है, ठीक है। इनका जन्म सन 1504 में हुआ। इनका जन्म कब हुआ? 1504 में। मृत्यु का समय पंद्रह से पंद्रह ईस्वी के बीच स्थिर किया गया है। एक फिक्स किया गया है क्योंकि कोई प्रमाणिक जानकारी नहीं मिली है कि इनका टाइम पीरियड कब का रहा, ठीक है। जन्म तो 1504 ईस्वी में और मृत्यु का समय पंद्रह से पंद्रह के बीच स्थिर किया गया, मतलब फिक्स किया गया। और इनका जन्म जो हुआ वो देखिए, जन्म मेड़ता के निकट कुर्की नामक गांव में हुआ। कुर्की ये मेड़ता के निकट मतलब नागौर जग, नागौर जिला पड़ता है राजस्थान में, ठीक है, वहां पर कुर्की नामक गांव में। आगे देखिए स्टूडेंट, मेड़ता के राठौर रतन सिंह की पुत्री थी। ये किनकी पुत्री थी? मेड़तिया के राठौर रतन सिंह की पुत्री थी। राव दूदा जी की पोत्री और जोधपुर को बसाने वाले प्रसिद्ध राव जोधा की प्रपोत्री। जोधपुर को जो जिन्होंने जोधपुर बसाया उनके प्रसिद्ध राव जोधा, ठीक है, रा, राव जोधा जोधपुर इन्हीं के नाम से बसा। राव जोधा जोधा जी की प्रपोत्री थी, ठीक है। आगे देखिए स्टूडेंट, इनका विवाह राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र भोजराज के साथ हुआ। इनका जो विवाह था वो किनके साथ हुआ था? राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र, बड़े पुत्र भोजराज के साथ, ठीक है। इनका विवाह भोजराज के साथ हुआ 1516 ईस्वी में। पति की मृत्यु के पश्चात ही ये कहाँ चली गई? वृंदावन, और श्री कृष्ण जी की पूजा में मग्न हो गई। पति की मृत्यु के पश्चात वे वे वृंदावन चली गई और वहीं उनकी भक्ति माधुर्य उपासना, माधुर्य भक्ति में समाहित हो गई। उनकी भक्ति कौन सी थी? माधुर्य उपासना की, ठीक है। मीरा को भक्त रूप धारण करने के लिए परिवार, समाज, लोक लाज से लड़ना पड़ा। उनको भक्त के रूप में अपने आप को समाज में, परिवार में, इस सबसे लड़ना पड़ा। भक्तमाल में नाभादास ने मीरा के लिए कहा है कि देखिए ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि भक्तमाल में नाभादास ने मीरा के लिए क्या कहा? निरंकुश अति निडर रसिक जस रसना गायो। निरंकुश, निरंकुश अति निडर रसिक जस रसना गायो, ठीक है। किसके लिए कहा गया? ये मीरा के लिए कहा गया कि वो निडर होकर पूर्ण रूप से वो किसमें, माधुर्य भाव में बस गई श्री कृष्ण की आराधना के लिए। वृंदावन में नेक्स्ट पॉइंट देखिए, वृंदावन में मीरा की भेंट वृंदावन में मीरा की भेंट चैतन्य मत के शास्त्र प्रेरणा जीव गोस्वामी से हुई। किससे उनकी भेंट हुई? ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है स्टूडेंट। वृंदावन में मीरा की भेंट चैतन्य मत के शास्त्र प्रेरणा जीव गोस्वामी से हुई। वृंदावन से वह द्वारिका चली गई। वृंदावन से वह कहाँ चली गई? द्वारिका चली गई, जहाँ रणछोड़ जी के मंदिर में भजन कीर्तन करती रहती थी। और जहाँ पर क्या करा उन्होंने, रणछोड़ जी का जो मंदिर था वहाँ भजन करती थी और वहीं पर ही उनकी मृत्यु हो गई। ठीक है, ये फैक्ट बहुत महत्वपूर्ण है कि वृंदावन से मीरा की वृंदावन में मीरा की भेंट चैतन्य मत के शास्त्र प्रेरणा जीव गोस्वामी से हुई थी और वह वृंदावन से द्वारिका चली गई। वहां पर उन्होंने रणछोड़ जी के मंदिर में भजन कीर्तन करते हुए उनकी मृत्यु हो गई। रैदास को मीरा का गुरु माना जाता है। मीरा का गुरु किनको माना जाता है? रैदास को। मीरा के काव्य की भाषा सामान्यतः राजस्थानी मिश्रित ब्रज थी। मीरा के जो काव्य की भाषा थी सामान्यतः कौन सी थी? राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा थी। इनके इनके पदों में गुजराती भाषा का पुट मिलता है। खड़ी किनके मतलब मीरा जी के। खड़ी बोली व पंजाबी का प्रभाव भी उनके काव्य में है। खड़ी बोली का और पंजाबी का प्रभाव भी उनके क्या काव्य में दिखाई देता है। ठीक है, उनके विविध, उनके जो पद थे विविध राग रागनियों से में बंद थे। मतलब एक राग था उनके, राग मतलब एक विरह भी था उनकी याद में, उन श्री कृष्ण की जो आराधना में, ठीक है, राग रागनियों से बद्ध था। उनके प्रेम भाव में सामान्य मानवीय मर्यादा थी। उनके जो मानव की एक प्रेम की प्रति मर्यादा होती है वो उनके पदों में दिखती थी। उनकी प्रेम साधना में स्वक्रियता का भाव था। स्वकीयता मतलब पूर्ण रूप से समर्पित होने का भाव था। ठीक है, अपने जैसे पति के रूप में जो पत्नी पूर्ण रूप से समर्पित होती है उस प्रकार का भाव था इनकी किसमें, प्रेम साधना में। उन्होंने कृष्ण का स्मरण गिरिधर नागर के रूप में किया। उन्होंने कृष्ण को कृष्ण न करके क्या कहा, गिरिधर नागर। ठीक है, गिरधर नागर के रूप में मिलता है। भक्ति का शास्त्रीय स्वरूप भी उनके काव्य में मिलता है। श्रृंगार रस में वियोग की प्रधानता है। सबसे ज्यादा देखा जाए तो मीरा के जो पदों में श्रृंगार रस में वियोग की प्रधानता है, विरह की है। इसके अतिरिक्त शांत रस की भी अभिव्यंजना व्यंजना हुई है। मीरा ने कृष्ण की कल्पना पति या प्रेम के रूप में करी है, ठीक है, और उन्होंने अपने आप को स्व किया, मतलब पूर्ण रूप से समर्पित भाव अपना पति के प्रेम के प्रति दिखाया है। इनके पदों को तीन भागों में बांटा गया है। यहाँ से इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट कि देखिए, कृष्ण की कल्पना उन्होंने पति या प्रेम के रूप में करी और इन्होंने पदों को तीन भागों में बांटा गया है, लीला के रूप में, विनय के रूप में और व्यक्तिगत अनुराग। इंसान का स्वयं का क्या हृदय का अनुराग है, क्या दर्द है, क्या विरह है, इसके रूप में बांटा है। ठीक है, इनके पदों को तो तीन पदों के आधार पर देखिए, एक लीला, एक विनय और व्यक्तिगत अनुराग।
ठीक है, मीरा के पदों को तीन भागों में बांटा गया है। एक तो लीला, विनय और व्यक्तिगत अनुराग। व्यक्तिगत अनुराग मतलब एक व्यक्ति के अंदर के हृदय के विरह को, वेदना को, ठीक है। इस प्रकार मीरा के तीन भागों में पदों को बांटा गया है। आगे हम चलिए पढ़ते हैं रसखान जी भक्ति काल में, ठीक है। इनका टाइम पीरियड है 1533 से लेके 1618 ईस्वी और इनकी रचना है अष्टयाम, प्रेम वाटिका, दान लीला, सुजान रसखान, ठीक है। कौन कौन सी रचना है एक बार आप वापस से देख लीजिए। अष्टयाम, प्रेम वाटिका, दान लीला, सुजान रसखान। अब देखिए इनका अधिकतर विद्वानों ने इनका जन्म स्थान पिहानी हरदोई माना है। अधिकतर जो विद्वान हैं, साहित्यकार हैं, उन्होंने इनका स्थान क्या माना है? पिहानी हरदोई। कुछ विद्वानों ने प्रेम वाटिका के आधार पर, जो इनकी लिखी हुई प्रेम वाटिका है, उनके आधार पर इन्होंने कहा कि दिल्ली छोड़कर गोवर्धन धाम जाने के उल्लेख से इनका जन्म स्थान व प्रारंभिक निवास दिल्ली तथा उसके आसपास माना गया है। कहने का तात्पर्य यह है कि इन्होंने ये कहा है कि जो इनकी रचना है ना प्रेम वाटिका, ठीक है, रसखान जी की जो रचना है प्रेम वाटिका, इसके आधार पर ये दिल्ली छोड़कर गोवर्धन धाम जाने के उल्लेख से ये क्या हुआ था इनका कि दिल्ली छोड़कर जब ये गोवर्धन धाम आए, ठीक है, उनके उल्लेख से तो इनका जन्म स्थान व प्रारंभिक निवास स्थान स्थान क्या माना गया, दिल्ली और उसके आसपास माना गया, ठीक है। इनका मूल नाम सैयद इब्राहिम था। इनका ये महत्वपूर्ण है स्टूडेंट, कई बार रसखान का मूल नाम पूछा जाता है तो मूल नाम इनका क्या था, सैयद इब्राहिम। और विजेंद्र स्नातक इन्हें इसे सही नहीं मानते, लेकिन जो विजेंद्र स्नातक है वो इस नाम को सही नहीं मानते हैं, ठीक है। ये नाम भी ध्यान रखिएगा कि कौन से ऐसे व्यक्ति हैं, कवि, आचार्य हैं जो इनके सैयद इब्राहिम को सही शब्द नहीं मानते, नाम नहीं मानते, वो हैं विजेंद्र स्नातक, ठीक है। प्रसिद्ध है कि इन्होंने गोस्वामी विट्ठलनाथ से शिक्षा ली थी। ये महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि गोस्वामी विट्ठलनाथ जी से इन्होंने रसखान जी ने दीक्षा ली थी, दीक्षा ली थी, शिक्षा नहीं, दीक्षा। रसखान तुलसीदास के समकालीन थे और रसखान कौन थे? तुलसीदास के समकालीन ही थे, ठीक है। चलिए आगे, दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता में भी उन्हें वल्लभ संप्रदायनुवादी माना गया है। ये ब्रज से बहुत प्रेम करते थे। जो दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता है उसमें भी वल्लभ, जो वल्लभ संप्रदाय के अनुयायी हैं, उन वल्लभ संप्रदाय के अनुयायी ही माना गया है। किसके अंतर्गत? दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता में। और ये ब्रज के स्थान को, मतलब वृंदावन ब्रज, इस जगह को बहुत प्रेम करते थे क्योंकि ये श्री कृष्ण के प्रति आसक्ति, अत्यधिक प्रेम रखते थे, ठीक है। अब देखिए गंग कवि, गंग इनका टाइम पीरियड है 1535 से 1617 ईस्वी, ठीक है। गंग का पूरा नाम गंगा प्रसाद था। गंग बीरबल के बचपन के मित्र थे। गंग कौन थे? गंग बच, बीरबल के बचपन के मित्र थे तथा रहीम के विशेष कृपा पात्र थे। रहीम के प्रति उनकी विशेष, रहीम की उनके प्रति ठीक है, विशेष कृपा थी। तो गंग का पूरा नाम गंगा प्रसाद, जो महत्वपूर्ण बिंदु बनता है, और गंग बीरबल के बचपन के मित्र थे और रहीम के विशेष कृपा पात्र थे। इनकी कविताओं में तीन मुख्य वर्णित विषय हैं। ये महत्वपूर्ण बनता है कि इनकी कविताओं में किस प्रकार का विषय था। तो नायिका भेद था, इसमें इन्होंने नायक नायिका भेद बताया है, नायिका भेद और कृष्ण लीला प्रशस्ति और नीति धर्म थे। इन्होंने कृष्ण की लीलाओं की प्रशंसा की है, प्रशस्ति और नीति धर्म थे, सत्य आचार, इन पर धर्म के आधार पर नीति धर्म लिखी गई है। तो इनकी कविताओं के तीन मुख्य विषय थे, एक तो था नायिका भेद, कृष्ण लीला प्रशस्ति, प्रशस्ति मतलब प्रशंसा, ठीक है, और नीति धर्म। इनके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त इन्होंने ऋतु वर्णन, वियोग श्रृंगार वर्णन व प्रशस्तियां भी लिखी। और इसके अलावा इन्होंने जो रचना लिख करी, उस रचना के अंतर्गत इन्होंने ऋतुओं का भी वर्णन किया, वियोग श्रृंगार जो इनकी रचनाओं में देखा गया वो विरह देखा गया, दर्द देखा गया, इस तरीके की रचनाएं करी गई, प्रशस्तियां मतलब प्रशंसा लिखी गई रहीम के विषय में, ठीक है, किनके गंग के बारे में बताया जा रहा है ये। अब रहीम के विषय में लिखी गई प्रशस्तियां भी प्रसिद्ध है, ठीक है। गंग की भाषा परिष्कृत ब्रज भाषा थी। गंग, जिन्हें गंगा प्रसाद मूल नाम है इनका, ठीक है, इनकी जो भाषा थी वो भाषा थी परिष्कृत, एकदम मान्य, स्पष्ट, ठीक है, वो कौन सी थी? ब्रज भाषा थी। कवि सवैयों की भी प्रचुरता थी इनकी रचनाओं में। गंग का नाम समस्या पूर्ति के संदर्भ में प्रसिद्ध है, मतलब ये समस्या की पूर्ति कर देते हैं, समस्या का हल कर देते हैं। गंग का नाम समस्या पूर्ति के संदर्भ में प्रसिद्ध है। वे अपने समय के नर काव्य करने वाले कवियों में सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं, ठीक है। ये महत्वपूर्ण है कि वे अपने समय के नर काव्य करने वाले कवियों में सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं। कौन से? ठीक है, नर काव्य मतलब जो लौकिक काव्य होता है न, जो इस समाज में, इस दुनिया में जो हो रहा है सांसारिक, उसके आधार पर लौकिक काव्य करने वाले कवियों में श्रेष्ठ थे, नर काव्य करने में वाले कवियों में सर्वश्रेष्ठ माने गए। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट, गंग ने, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, गंग ने शहजादा खुर्रम की प्रशंसा में एक छंद लिखा, जिस कारण नूरजहां ने ईर्ष्यावश उन्हें हाथी से कुचलवा कर मार दिया, मरवा दिया। गंग ने क्या करा? गंग ने शहजादा खुर्रम की प्रशंसा में एक छंद लिखा था, ठीक है ना, जिस कारण नूरजहां ने ईर्ष्यावश मतलब जलन से, ईर्ष्यावश इन्हें हाथी से कुचलवा कर मार दिया। आया समझ में? फिर नेक्स्ट देखिए, खड़ी बोली गद्य में रचित चंद छंद बरनन की महिमा इनकी सर्वाधिक प्रसिद्ध कृति है। ये बहुत महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि खड़ी बोली गद्य में रचित चंद छंद बरनन की महिमा जो रचना है वो इनकी सर्वाधिक प्रसिद्ध रचना थी। किनकी? गंग कवि की, गंगा प्रसाद जी की। ये वैसे मुख्यतः कवि गंग के नाम से ही प्रसिद्ध है, ठीक है ना। चलिए आगे रहीम को पढ़ें। रहीम पंद्रह सौ पैंसठ से सोलह सौ सत्ताईस।
ये बैरम खां के पुत्र थे, रहीम के उनके खान पुत्र थे बैरम खां के, और इनका नाम है अब्दुल रहीम खान खाना। ये अपनी दानवीरता दानवीरता और परोपकार के लिए प्रसिद्ध थे, ठीक है। ये बैरम खां के पुत्र थे और इनका जो वास्तविक नाम, पूरा नाम था अब्दुल रहीम खान खानम, ठीक है, अब्दुल रहीम खान खानम। और ये दान प्रियता, दानवीरता और परोपकार के लिए प्रसिद्ध थे। कौन? रहीम, ठीक है। आगे देखिए, रहीम का हृदय द्रवीभूत होने के लिए कल्पना की उड़ान की अपेक्षा नहीं रखता। जो इसमें इन्होंने कहा है, शुक्ल जी ने एक वाक्य कहा कि जो रहीम का हृदय था, दिल था, वो द्रवीभूत मतलब एक उदारक या कहें दान प्रियता होने के कारण कल्पना की उड़ान की अपेक्षा नहीं रखता कि इसको, इस रहीम के जो पद हैं इनको पढ़ते हम हृदय से द्रवीभूत ना हो जाएं, मतलब एक तरीके से हम डूब ना जाएं उनके रचनाओं में, ठीक है। ऐसी रचनाएं उन्होंने लिखी थी, ना कि उसमें कोई कल्पना थी, कल्पना की उड़ान की अपेक्षा नहीं रखता। वह संसार के सच्चे और प्रत्यक्ष व्यवहारों में ही द्रवीभूत होने के लिए पर्याप्त स्वरूप पा जाते हैं। उन्होंने संसार के जो सच्चे और प्रत्यक्ष व्यवहार है, जो दिखाई देता है संसार में, उसको प्रदर्शित किया, ठीक है। और वो वही उनके हृदय, हमारे जो पाठक है उसके पाठक के हृदय में द्रवीभूत हो जाता है, मतलब समाहित हो जाता है। ये वाक्य किसने कहा? शुक्ल जी ने कहा। किनके लिए कहा? रहीम जी के लिए, ठीक है। आगे देखिए, ये अकबर के समय के प्रधान लोक नायक, ये अकबर के समय के प्रधान लो सेवा नायक, सॉरी, ये अकबर के समय के प्रधान सेना नायक व मंत्री थे, ठीक है, तथा युद्ध में जाते थे। ये अकबर के नवरत्नों में से एक थे। रहीम कौन थे? अब्दुल रहीम खान खानम अकबर के नवरत्नों में से एक थे। ये जागीर तक विद्यमान थे, ठीक है। लास्ट देखिए नरोत्तम दास स्वामी, शिव सिंह सरोज, जो शिव सिंह सरगर जिन्होंने पुस्तक लिखी है हिंदी साहित्य को लेकर के, ठीक है, शिव सिंह सरोज के अनुसार ये संवत 1602 में वर्तमान थे, ठीक है। इनका जो टाइम पीरियड था 1602 का था। और इनकी जो प्रसिद्ध रचना है, इनका, इनकी रचना पूछी जाती है नरोत्तम दास स्वामी जी की, तो इनकी जो प्रसिद्ध रचना है वो सुदामा चरित्र, और ये बीए के सिलेबस में भी लगती है, ठीक है, सुदामा चरित्र ये नरोत्तम दास द्वारा रचित है, ठीक है। आगे देखिए बनारसी दास जैन 1546 से लेके सोलह तक ये जौनपुर जैन के जौहरी थे, जौनपुर जैन जौहरी थे तथा आमेर में भी रहते थे। इनके पिता का नाम खड़ग सेन था। बनारसी दास जैन, जिनको पंद्रह से लेके सोलह तक का इनका टाइम पीरियड है, ये जौनपुर के जैन जौहरी थे, ठीक है। ये आमेर में भी रहते थे और इनके पिता का नाम खड़ग सेन था। यहाँ से देखिए इनका महत्वपूर्ण जो बिंदु बनते हैं, ये अकबर के प्रशंसक थे, ठीक है, जहांगीर के दरबार में भी गए और शाहजहां के दरबार में भी इनका विशेष मान था।
इनकी जो महत्वपूर्ण बनता है बनारसी जै, बनारसी दास जैन जी का रचना का बनता है। देखिए, ये देखिए, इन्होंने हिंदी की पहली आत्मकथा, इन्होंने क्या करा, हिंदी की पहली आत्मकथा अर्ध कथानक लिखी, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। इस पूरे पैराग्राफ में से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण पंक्ति ये है, इसको आप नोट डाउन करिएगा अपने नोट्स में कि इन्होंने हिंदी की पहली आत्मकथा अर्ध कथानक लिखी। किसने? बनारसी दास जैन जी ने, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ तक आपको मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको सगुण काव्य धारा का कृष्ण काव्य धारा समझ में आई, कृष्ण भक्ति शाखा आपको समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट्स, हमारा भक्ति काल पूरा हो चुका है और जो हमारे कुछ पंक्तियाँ आचार्यों की और कवियों की हैं वो हम आदिकाल, भक्ति काल और रीति काल की इकट्ठी एक साथ कर देंगे। उसकी क्लास हम एक साथ लेकर आएंगे महत्वपूर्ण पंक्तियों की। आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियो को कंप्लीट देखिए और शेयर करिए। धन्यवाद।